बेहद इंटरेस्टिंग है बाजार में आज का कारोबार। सीमित दायरे में कारोबार करते हुए इंडेक्स और साथ ही sensex और Nifty, लेकिन बैंक Nifty में हल्की गिरावट और अदानी ग्रुप के शेयरों में भारी उतार चढ़ाव। बचा हुआ डेढ़ घंटा और कल की क्या करें तैयारी रहेगा फोकस इसी पर। स्वागत है आपका Final Trade में। नमस्कार, मैं हूं Anil Singhvi.
और नमस्कार, मैं हूं दीपांशु भंडारी। और अनिल सर, बढ़िया रिकवरी बाजार में आती हुई दिखी है। Nifty तो पूरी लॉसेस रिकवर करते हुए दिख रहा है, बैंक Nifty में भी अच्छा एक्शन है, तो इस एक्शन को समझेंगे सर, और उससे पहले बताइए इस समय की बड़ी बातें क्या है।
बिल्कुल दीप, कमजोर शुरुआत हुई, सुस्त शुरुआत कहना चाहिए। सुस्त शुरुआत के बाद कमजोरी बढ़ती हुई देखी। दिन के निचले स्तरों की तरफ बाजार पहुंचे, पंद्रह हजार छह सौ के अहम सपोर्ट लेवल के आसपास सपोर्ट भी लिया और वहां से रिकवर करने की कोशिश भी बाजार ने की। तो अभी आप कह सकते हैं दिन के उच्चतम स्तरों की तरफ बाजार लौटते हुए दिखे हैं। पंद्रह हजार आठ सौ के आसपास Nifty आता हुआ दिख रहा है और बैंक Nifty भी चौंतीस हजार आठ सौ के ऊपर इस वक्त आपको नजर आएगा। तो कुल मिलाकर रिकवरी के संकेत आपको बाजार में नजर आएंगे। लेकिन इसके अलावा अगर आप देखें तो बैंक Nifty ढाई सौ अंक कमजोर है। Kotak bank, S B I, H D F C bank, ये तीन दिग्गज है जो बैंक Nifty पर दबाव बनाने का काम कर रहे हैं। फार्मा और I T शेयरों को छोड़कर सभी सेक्टर आपको लाल निशान में दिखेंगे। तो डिफेंसिव शेयरों में हल्की फुल्की खरीदारी है और जैसा कि आज सुबह हम बात कर रहे थे कि इंडिया विक्स अब यहाँ पर बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। आप देख लीजिए पांच परसेंट इंडिया विक्स ऊपर बढ़कर आया है। रियल एस्टेट, प्राइवेट बैंक्स और मिड कैप इंडेक्स, ये ऐसे तीन सेक्टर हैं जो आधा से एक परसेंट कमजोर है। डाउ फ्यूचर्स में कोई खास एक्शन नहीं, मजबूत थे, हरे निशान में फिसले हैं थोड़े ऊपर से, अब सपाट है। यूरोप के बाजार आधा से पौन परसेंट मजबूत है। तो मिला जुला सा कारोबार अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में दिखेगा और डाउ फ्यूचर अब बीस पॉइंट ऊपर दिख रहे हैं दीप। तो ये है अब तक का बाजार का रुझान।
बिल्कुल सर, तो अच्छी रिकवरी आती हुई दिख रही है बाजार में, थोड़ी वॉलेटिलिटी जरूर बढ़ी है सर, बट समझाएं आज का एक्शन। ऑफ कोर्स हमने देखा अदानी ग्रुप से जुड़ी कुछ कंसर्न थी सुबह, जिसकी वजह से वहां पर गिरावट आई और फिर पूरे बाजार में सुस्ती रही, बट जिस तरह से रिकवरी आई है और अब ऑलमोस्ट पॉजिटिव टेरिटरी में भी बाजार लौट चुके हैं, क्या समझना चाहिए मार्केट ये स्ट्रेंथ दिखाने के ही मूड में है?
थोड़े से दीप, ऐसे अगर आप बाजार माइनस अदानी ग्रुप देखेंगे तो आपको कोई ऐसा खास समस्या, कमजोरी, गिरावट ऐसा नजर नहीं आएगा। तो अदानी ग्रुप के अलावा कहीं कोई कमजोरी के संकेत ऐसे खास है नहीं, जो कुछ कमजोरी है वहीं पर है। और आप देखिए दूसरी तरफ रिलायंस डेढ़ परसेंट की मजबूती के साथ टॉप गेनर है आज के सेशन में, तो वहां से अच्छी खरीदारी होती हुई दिख रही है। तो मुझे लगता है ओवरऑल इंडेक्स के लिहाज से कहीं कोई समस्या नहीं है। फार्मा तैयार है सपोर्ट देने के लिए, I T तैयार है सपोर्ट देने के लिए, आ, कुछ हद तक रिलायंस तो है ही। तो ऐसे में इंडेक्स को लेकर मुझे नहीं लगता कि कहीं बहुत चिंता की बात है। और एक हल्का करेक्शन जो जरूरत थी बाजार को, जो कहते हैं कि आ, हल्के या कमजोर ट्रेडर्स को सावधान या साफ करने के लिए, सिस्टम की क्लीनिंग के लिए, वो आपको सुबह सुबह मिल गया। और इसलिए आज सुबह हमने एक बार राय भी दी कि एक बार आप पंद्रह पाँच सौ पचहत्तर, पंद्रह छह सौ पच्चीस की रेंज तक के लिए शॉर्ट करिए और उस लगभग पंद्रह हज़ार छह सौ के आसपास से बाजार घुमा है। तो और बैंक Nifty भी चौंतीस हज़ार चार सौ, चौंतीस हज़ार छह सौ के जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट जोन से चौंतीस हज़ार चार सौ के आसपास ही सपोर्ट लेकर घूमा है। तो एकदम परफेक्ट लेवल से बाजार घूमे। इसका मतलब ये है दीप कि अभी भी बाजार में तेजी का ट्रेंड बरकरार है। स्टॉक स्पेसिफिक, ग्रुप स्पेसिफिक ऊपर नीचे आपको होते हुए नजर आएंगे, लेकिन पंद्रह पाँच सौ पचहत्तर बार बार मैं इसीलिए लगातार पिछले दो हफ्तों से आपको एक ही आंकड़ा रटा रहा हूं कि जब तक पंद्रह पाँच सौ पचहत्तर के नीचे बंद नहीं होता तब तक डरना घबराना नहीं है। दिन के दौरान थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो जाए, होता रहेगा, ये चलेगा। लाइफ टाइम हाई पर हैं आप मार्केट में। आप, आप कभी वो जितना पहाड़ पे पर्वत पे ऊपर चढ़ते हैं उतनी हवा तेज होती है, झोंके तेज लगते हैं, वैसे ही हाल है। जितना लाइफ टाइम हाई पर आप ऊपर जाएंगे उतनी वॉलेटिलिटी बढ़ सकती है। इस वॉलेटिलिटी में क्या होगा क्या नहीं होगा उसका अंदाजा लगाने के बजाय सिर्फ ये अंदाजा लगाएं कि आपकी रिस्क टेकिंग कैपेसिटी क्या है, आपकी पोजीशन कैसी होनी चाहिए। जो पोजीशन, और मैं बार बार यही कह रहा हूँ कि वो इजी मनी आराम से आज कुछ भी खरीदना कल ऊपर में ही बिकना है, वो वाला ज़माना निकल गया है। अब मेहनत से पैसा कमाने का वक्त है, तो आपको थोड़ा सावधानी से पोजीशन हल्की रखते हुए कन्विक्शन के साथ और अपने ट्रेडिंग स्टॉप लॉसेस के साथ होल्ड करना है ताकि इस तरह के उतार चढ़ाव में आप बच पाएं। तो थोड़ी वॉलेटिलिटी रहेगी, ये विक्स भी आपको इंडिकेशन दे रहा है मार्केट के लाइफ टाइम हाई, और साथ ही जो खबरों का पूरा सिलसिला बन रहा है बाजार में उन सबसे हल्की सावधानी रखिए। और एक दो दिनों में जब ये सेटल हो जाए तब वापस से आराम से फुल फ्लेज काम करिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। तो एक दो दिन आप शांति से निकालिए, देखिए सुबह इतना गिरेगा ये शायद बहुत कम लोगों को अंदाजा होगा, वापस रिकवरी इतनी शार्प और बढ़िया होगी इसका अंदाजा भी कम लोगों को होगा। तो दोनों तरफ आपको मौके दे रहा है, इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल पर खरीदना है और वापस आने दीजिए ऊपर, ऊपर बेचने का मौका मिलेगा तब आप एक बेचने का चांस भी लीजिए। तो दोनों तरफ के मौके मिलेंगे बाजार में, उसे छोड़ना नहीं है, एंजॉय करना है। जी
बिल्कुल सर, दोनों तरफ के मौकों को हाथ से जाने नहीं देना है। और ये कमेंट्री अनिल सर पिछले हफ्ते से आपको बता रहे हैं कि दोनों तरफ के मौकों के लिए तैयार होइए, थोड़ी वॉलेटिलिटी बढ़ सकती है। एक बार देख लेते हैं कि अनिल सर की तरफ से बाजार पर आपको क्या सलाह मिली थी।
पंद्रह हज़ार आठ सौ पचास के स्टॉप लॉस के साथ शॉर्ट करना चाहिए दीप। पंद्रह हज़ार सात सौ पचास मिनिमम है और उसके बाद पंद्रह हज़ार सात सौ तक की की रेंज के लिए थोड़ा सा यहाँ पर एक बिकवाली का मौका बन सकता है, क्योंकि हम फ्लैट खुल रहे हैं तो उसका फायदा उठाया जा सकता है। चौंतीस हज़ार नौ सौ टूटने पर बैंक Nifty में भी शॉर्ट पोजीशन बनाई जा सकती है। पैंतीस हज़ार दो सौ के स्टॉप लॉस के साथ आप बेच सकते हैं। यहाँ पर भी पैंतीस हज़ार आठ सौ पचास, सात सौ पचास, छह सौ पचास ये तीन टारगेट नीचे की तरफ रख सकते हैं। तो इसलिए आपने देखा होगा लंबे समय बाद हमने पहले शॉर्ट कॉल आज दिया और स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ शॉर्ट की भी राय दी। मुझे याद नहीं आता पिछली बार मैंने कब बोला था कि जहां खुले वहां पर आप बेचिए। पंद्रह हज़ार पाँच सौ पचास, पाँच सौ पचहत्तर इस रेंज पे फोकस करना है। अगर इसके नीचे आज बंद होता है तो फिर डेफिनेटली आपको पोजिशनल ट्रेडर के तौर पर भी अपनी पोजीशन हल्की करनी चाहिए।
ये थी आपके लिए बाजार की सलाह और अगर आपने ये सलाह सुनी है तो दोनों तरफ में आपने फायदे का आ, फा, मौके का फायदा उठाया होगा। आइए थोड़ी देर में आपको बताएंगे कौन से इवेंट्स और साथ ही खबरों वाले शेयर्स जहां पर आपको रखनी है नजर, पर उससे पहले हमारे गेस्ट्स अपनी कॉल्स के साथ तैयार हैं। शुरुआत करते हैं सचित जी के साथ, बिगुल बी टी एस टी टी का। गुड आफ्टरनून सचित जी, बताएं sir.
Good afternoon Deepanshu, good afternoon Anil ji.
जी गुड आफ्टरनून।
या अनिल जी, यहाँ पर खरीदारी करनी है कैश सेगमेंट के स्टॉक में। स्टॉक का नाम है इंडो काउंट लिमिटेड। जिस तरीके से स्ट्रक्चर है, पिछले हफ्ते में हमने एक काफ़ी एक अच्छा ब्रेकआउट देखा था on on its weekly charts, and जिस तरीके से ये ब्रेकआउट के बाद एक अच्छा पुल बैक आया है, मुझे लग रहा है वापस एक अच्छी अपॉर्चुनिटी बन रही है फ्रेश लॉन्ग्स ऐड करने के लिए। स्टॉप लॉस आपको लगाना है अराउंड एक सौ पैंसठ के आसपास। ये स्टॉप लॉस आपको क्लोजिंग बेसिस पे लगाना है। जिस तरीके से इसका स्ट्रक्चर है, मुझे लग रहा है अराउंड एक सौ नवासी के आसपास के स्विंग्स इमीडिएटली बनने चाहिए। पोजिशनली अगर वीकली चार्ट पे देखें तो लगभग दो सौ दो सौ दस के आसपास के स्विंग्स बन सकते हैं अगर ये पोजीशन हम एक से दो हफ्तों के लिए मेंटेन करें तो। खरीदारी करनी है इंडो काउंट में, टारगेट होगा ट्रेडिंग का अराउंड एक सौ अठासी का, स्टॉप लॉस होगा एक सौ पैंसठ का।
ओके, तो ये है आपके लिए इंडो काउंट पर खरीदारी की राय सचित जी की तरफ से। पोजिशनली भी अच्छी गेंस आपको दिखा सकता है। आइए चलते हैं सुमित जी के पास, बिगुल सुमित के super hit. Good afternoon Sumit ji, बताएं sir.
Good afternoon Deepanshu. Deepanshu, markets में क्लास रिकवरी देखने को मिली है लोअर लेवल से और मेरे को लग रहा है कि अब यहाँ से एक बढ़िया मूव ऊपर की तरफ अभी इंडेक्स में Nifty, बैंक Nifty और स्टॉक्स में देखने को मिलेगा। तो मेरे पास यहाँ पे जो स्टॉक रडार पे आया है वो है बैंकिंग स्टॉक्स और बैंकिंग स्टॉक और स्टॉक का भाव चल रहा है छत्तीस रुपए नब्बे पैसे, सैंतीस रुपए। का नाम है Union Bank, Union Bank of India. Union Bank के अंदर मेरे को लग रहा है कि यहाँ से अच्छा मूव देखने को मिलेगा। पिछले कुछ दिनों की गिरावट के बाद और कंसोलिडेशन के बाद यूनियन बैंक में एक अपसाइड मूव वापस से रिज्यूम हुआ है। एक अच्छे खासे वॉल्यूम्स के साथ एक स्ट्रॉन्ग प्राइस एक्शन आज स्टॉक के अंदर देखने को मिल रहा है। बॉलिंगर बैंड का मिडल बैंड क्रॉस हुआ है। मुझे डेली चार्ट में यूनियन बैंक अच्छा दिख रहा है। मेरे को लग रहा है यूनियन बैंक यहाँ से चालीस रुपए मिनिमम और बयालीस रुपए तक का मूव जल्दी ही दिखाना चाहिए। बाय करें यहाँ पे यूनियन बैंक को पैंतीस रुपए पैंतीस रुपए दस पैसे का नीचे में स्टॉप लॉस लगाएं। ऊपर में चालीस रुपए से लेकर बयालीस रुपए तक का मूव पांच सात दिनों के अंदर यूनियन बैंक के अंदर देखने को मिल सकता है। तो खरीदारी करके चलने का सलाह रहेगा यूनियन बैंक के अंदर।
ओके, यूनियन बैंक ये है पसंद सुमित जी को। आइए देखते हैं वागले साहब को क्या पसंद है, बिगुल वागले का वंडर।
बताएं वागले साहब।
Afternoon Deepanshu, afternoon Anil ji. तो आईसीआईसीआई प्रू बाय करना है। पाँच सौ नब्बे का एक मल्टीपल रेजिस्टेंस अभी अभी ब्रेक किया है, अभी पाँच सौ इक्यानवे, इक्यानवे बीस है। आपका स्टॉप लॉस पाँच सौ पचासी का होना चाहिए, छह रुपए की रिस्क होगी वन परसेंट वाली। और मुझे लगता है आज के दिन में छह सौ आठ से छह सौ दस के लेवल्स आ सकते हैं।
ओके, छह सौ आठ से छह सौ दस के लेवल्स के लिए खरीदारी करें आईसीआईसीआई प्रू, ये भी एक काउंटर है, मोमेंटम में आते हुए दिख रहा है। चलते हैं किरण जी के पास, बिल्कुल किरण के कमाल। गुड आफ्टरनून किरण जी, बताएं sir.
Very good afternoon Deep, very good afternoon Anil ji. देखिए, Nifty ने बहुत इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है उसके नजदीक आ गया, पर एक छोटा सा बैरियर था पंद्रह हज़ार आठ सौ का, वो क्रॉस किया है। और जो स्टॉक इस इस मूव को और ऊपर जा, लेके जा सकता है वो है रिलायंस। रिलायंस इमीडिएटली बाय करना है। Two two five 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 seven के आसपास का ट्रेड है, इधर बाय करना है। टू टू थ्री जीरो का आपका स्टॉप लॉस रहेगा और आ, कल तक के लिए twenty three forty, twenty three fifty के टारगेट देखने को मिलेंगे। इधर से लगभग सौ रुपए की रैली देखने को मिलेगी। और जो मेजर हर्डल है eighteen two hundred thirty thirty five के, ये क्रॉस होते नजर आ जाएंगे Nifty पे। तो दोनों दोनों तरफ से एक ते, तेजी का माहौल देखने को मिलने वाला है। सवेरे काफी शॉर्ट पोजीशन ट्रैप हो चुके हैं और रिलायंस एक ही एक ऐसा काउंटर है जहां पे बिल्कुल हमें मंदी देखने को नहीं मिली, बल्कि इसने थोड़ा सा सपोर्ट दिया है। तो चार्ट पैटर्न बहुत स्ट्रांग है, ट्वेंटी थ्री फोर्टी फिफ्टी के लिए बिल्कुल लॉन्ग पोजीशंस क्रिएट करने चाहिए। मेरा stop loss two two three zero का रहेगा।
ओके, बाईस सौ तीस के स्टॉप लॉस के साथ करें खरीदारी रिलायंस के काउंटर में। ये है राय आपके लिए किरण जी की तरफ से तेईस सौ चालीस और तेईस सौ पचास के टारगेट के लिए। अगला बिगुल आशु सर के लिए, स्विंग के सुल्तान आशु मदान। बताएं आशु सर।
अनिल जी, मेरे पास ना चार पांच एटलीस्ट चार कॉल्स हैं, लेकिन सबसे पहले मैं थोड़ी आ, आ, क्या कहते हैं जो वॉलेटाइल और थोड़ी जो आज की कंट्रोवर्शियल कॉल है उसके बारे में बात करता हूँ। अनिल जी, अदानी पोर्ट साढ़े आठ सौ पे फंडामेंटल्स बहुत अच्छे लगते थे, सब कुछ लगता था, और ये जो न्यूज़ आई है इससे कोई वर्किंग और किसी में कुछ चेंज नहीं हुआ। और अनिल जी, जिस भाव पे अदानी पोर्ट मिल रहा है हमारा इसमें पॉजिटिव व्यू है, लेकिन अनिल जी कैच ये है कि ट्रेड जैसे मैं बता रहा हूँ वैसे ही करना है, अदरवाइज कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। क्योंकि अनिल जी जो न्यूज़ है उससे डैमेज ज़रूर हुआ है, सेंटीमेंट खराब होता है। अदानी की आज कोई बात नहीं कर रहा, कोई लेना नहीं चाहता, because it has become a falling knife. तो एक वो हमारा प्रिंसिपल होता है, never catch a falling knife. पर अनिल जी, अदानी पोर्ट में सात सौ रुपये की कॉल लेनी है, सात सौ की कॉल। अनिल जी इसका भाव चल रहा है मेरे ख्याल तिरसठ चौंसठ रुपये, और सात सौ साठ की बेचनी है जिसका भाव चल रहा है तैंतीस चौंतीस रुपए। अनिल जी ये spread one is to one करना है, सात सौ की in the money Anil ji, deep in the money call लेनी है और सात सौ साठ की एक बेचनी है। अनिल जी स्प्रेड बनता है, इसकी कॉस्ट आती है तीस रुपए, तीस रुपए मीन सात सौ प्लस तीस रुपए, सात सौ तीस रुपए का आपका अदानी खड़ा हो जाता है। और अनिल जी ऊपर में मतलब नीचे में तो मैक्सिमम लॉस सात सौ तीस रुपए तीस रुपए का होगा और एक बहुत बड़ी करेक्शन आ चुकी है। और मुझे लगता है कि यहाँ से आज कल में कोई क्लैरिफिकेशन आ सकती है, कुछ है, कुछ वापसी होगी, क्योंकि अनिल जी हमारा जो पोजिशनल व्यू है इसमें जो नौ सौ का टारगेट है प्लस का वो इंटैक्ट है, तो ये बहुत अच्छे भाव में है, लेकिन न्यूज को डिस्काउंट नहीं कर सकते आप, उसका इफेक्ट होता ही होता है। तो अनिल जी अदानी पोर्ट में वन is to one का स्प्रेड बना के तीस रुपए की कॉस्ट से मुझे लगता है कि अगले आठ दिन के लिए रखना चाहिए। दो चार दिन के अंदर ही जहां भी ये मूव आई अनिल जी तीस पे तीस रुपए मिल जाएंगे और आप अदानी में पार्टिसिपेट भी कर सकते हैं। और क्योंकि नीचे घटते हुए बहुत अच्छा भी लगता है लोगों को कि मतलब, लेकिन अनिल जी इतने बड़े लॉस के बाद जिसका लॉस हो गया वो तो ले नहीं सकता, but I think this is a perfect time to create this spread.
Okay okay, तो ये है आपके लिए राय अदानी पोर्ट्स पर स्प्रेड बनाने की। वन is to one का बुल स्प्रेड है और आने वाले दिनों में अच्छी मूव आ सकती है। बट इस बीच I D F C limited इसके शेयर को पुल अप करिए क्योंकि घाटे से मुनाफे में आती हुई दिख रही है आपको कंपनी। दो सौ चालीस करोड़ रुपए के घाटे के मुकाबले लगभग इकतालीस करोड़ रुपए का आपको मुनाफा आते हुए दिखा है जहां तक I D F C limited का सवाल है। और डेफिनेटली अब आप देख रहे हैं कि उसका रिएक्शन भी स्टॉक पर आ रहा है। सैंतालीस करोड़ से बढ़कर कंसोलिडेटेड मुनाफा एक सौ तीस करोड़ रुपए का आया है, तो ये भी अच्छी बात है। स्टैंड अलोन लेवल और कंसोलिडेटेड लेवल दोनों पर मुनाफे का फिगर बहुत ही बेहतर आते हुए दिख रहा है। स्टैंड अलोन लेवल पर तो घाटे से मुनाफे में भी आ गई है कंपनी। कुणाल जी जरा चार्ट्स पर भी राय दें सर, नतीजों पर रिएक्ट कर रहा है काउंटर I D F C limited.
देखिए चार्ट पर भी एक ब्रेकआउट इंट्राडे और डेली चार्ट्स पर आता हुआ दिख रहा है दीपांशु। मुझे चार्ट काफी अच्छा लगता है, एक बुलिश फ्लैग पैटर्न बना है जिसका ब्रेकआउट आज डेली चार्ट्स पर आता हुआ दिख रहा है। तो यहाँ पर बासठ रुपए तक की एक रैली बिल्कुल बन सकती है, तो जिनके पास भी पोजीशन है बिल्कुल बने रहें। मुझे लगता है कि आज इंट्राडे ट्रेड करने के बनिस्बत अगर आप इसको पोजिशनल बेसिस पर रखते हैं तो यहाँ बासठ तिरसठ के दाम आपको आते हुए दिखेंगे। होल्ड करने की राय है। आज के डे लो पर एक स्टॉप लॉस रखें और तिरसठ के लक्ष्य से खरीदारी भी कर सकते हैं।
ओके, तो तिरसठ के टारगेट्स के लिए I D F C limited पर रखें भरोसा, अच्छी मूव आती हुई दिख रही है काउंटर में नतीजों के बाद। पर ढेरों और नतीजे और कुछ खबरें ऑलरेडी आ चुकी हैं, उनके बारे में जानेंगे वरुण के साथ और साथ ही देवांशी से सॉरी मानसी से जानते हैं कुछ अहम इवेंट्स जहां पर हमारी नजर है। मानसी गुड आफ्टरनून, शुरुआत करते हैं, बताएं कौन से इवेंट्स पर नजर है।
Good afternoon Deepanshu. अब बाजार बंद होने के बाद कोल इंडिया के नंबर्स पर फोकस रहेगा। इसके अलावा जेपी इंफ्राटेक के रेजोल्यूशन प्लान पर वोटिंग जो कि आज से शुरू हुई है, इस पर नजर है। जेपी इंफ्रा के committee of creditors, N B C C और सुरक्षा रियल्टी के सबमिट किए गए जो प्लान्स हैं उन पर आज से लेकर तेईस जून तक वोटिंग करने वाले हैं। मई में रिटेल महंगाई दर यानी कि सी पी आई के आंकड़े जो है मई के वो आज आते हुए दिखेंगे। कल वायदा बाजार में Jubilant food, L I C housing, P F C के नतीजे आते हुए दिखेंगे। मार्क्सन्स फार्मा कन्वर्टेबल वारंट जारी करने पर बोर्ड बैठक होगी। L I C housing finance equity के जरिए पूंजी जुटाने पर एक बोर्ड बैठक करेंगे। वहीं स्पंदना स्फूर्ति एन सी डी के जरिए पूंजी जुटाने को लेकर एक बोर्ड बैठक करेंगे। साथ ही गोल्ड ज्वेलरी पर हॉलमार्किंग जो है वो कल से लागू होती हुई दिखेगी और यू एस फेड की दो दिवसीय बैठक जो है वो भी कल से यानी कि पंद्रह जून से शुरू होती हुई दिखेगी। बुधवार सोलह जून कैश में C E S C, Nureca, Olectra Greentech, RITES limited जैसी कंपनियों के नंबर्स आएंगे। सी ई एस सी नतीजों के साथ शेयर विभाजन पर एक बोर्ड बैठक करेगी। I P Os की अगर बात करें, श्याम मेटलिक्स और सोना बी एल डब्ल्यू प्रेसिजन के I P O बंद होंगे बुधवार के दिन। वहीं किम्स और डोडला डेयरी के I P Os खुलते हुए दिखेंगे। एक्स डिविडेंड, I C I C I prudential और श्रीराम ट्रांसपोर्ट फाइनेंस ये कंपनियां कंपनियों की डिविडेंड की एक्स डेट होगी सोलह जून यानी कि बुधवार का दिन, और यू एस फेड की पॉलिसी भी इस दिन आती हुई दिखेगी।
ओके, तो ढेरों इवेंट्स हैं जहां पर हमारी नजर है, पर आइए कुछ खबरों वाले शेयर्स के बारे में भी जान लेते हैं वरुण के साथ। गुड आफ्टरनून वरुण, बताइए।
गुड आफ्टरनून दीप। देखिए, सबसे पहले तो लुपिन पे आपको नजर रखनी है क्योंकि यू के में एक इनकी अस्थमा के इलाज के लिए इस्तेमाल होने वाली दवा है फॉस्टर, इसके मार्केटिंग के लिए इस कंपनी को मंजूरी मिल गई है। अगली खबर है ट्रांसफार्मर्स एंड रेक्टिफायर्स के लिए इस कंपनी को गुजरात की गुजरात एनर्जी ट्रांसमिशन कॉर्पोरेशन से तिरसठ करोड़ का एक ऑर्डर मिला है। इंटेलेक्ट डिजाइन, इस कंपनी ने क्लाउड क्लाउड आधारित टेक्नोलॉजी का प्लेटफॉर्म जो है वो लॉन्च किया है। प्लेटफॉर्म का नाम है आई क्रेडिट थ्री सिक्सटी। एक्रेसिल, इस कंपनी को एक लाख अतिरिक्त क्वार्ट्ज किचन सिंक का उत्पादन कंपनी ने जो है वो शुरू कर दिया है। भावनगर प्लांट में क्षमता विस्तार के बाद ये उत्पादन जो है वो शुरू किया गया है। आई ओ बी मुनाफा एक सौ चालीस करोड़ से बढ़ के साढ़े तीन सौ करोड़ पे आया है। ग्रॉस एन पी एस कम हुए हैं, बारह पॉइंट दो परसेंट से घटकर ग्यारह पॉइंट सात परसेंट पे आए हैं और कंपनी के जो नेट इंटरेस्ट मार्जिन है दो पॉइंट छह परसेंट से घट के दो पॉइंट दो दो परसेंट पे है। एन आई आई जो है पंद्रह इकतीस से घट के चौदह सौ तीन करोड़ पे आया है। अन्य आय हुई है कंपनी को करीब बीस बीस करोड़ के आसपास की, इसके लिए मुनाफे में आपने बढ़ोतरी देखी है। केल्टन टेक सॉल्यूशंस, यहाँ पे मुनाफा जो है बाईस करोड़ से घट के उन्नीस करोड़ पे आया है। कंपनी की आय जो है हालांकि वो बढ़ी है एक सौ अट्ठानवे करोड़ से बढ़ के दो सौ नौ करोड़। टाटा मोटर्स एन सी डी के जरिए पाँच सौ करोड़ तक जुटाने के लिए यहाँ मंजूरी मिल चुकी है इस कंपनी को। कुछ बड़े ट्रेड्स हुए, आर बी एल बैंक में पचपन लाख शेयर्स के बड़े सौदे हुए, दो सौ पंद्रह रुपये पच्चीस पैसे प्रति शेयर के भाव पे। भेल में पचपन लाख शेयर्स के बड़े सौदे हुए और इन्फोसिस में दस लाख शेयर्स के बड़े सौदे हुए हैं। चौदह सौ पैंसठ के रेट में ये सारे सौदे हुए हैं।
ओके, तो ये है तमाम खबरों वाले शेयर जिन पर रहेगा आपके लिए एक्शन। आइए बढ़ाते हैं एक्शन को आगे। सुमित जी का सुपरहिट क्लोजिंग शो का दूसरा बिगुल सुमित जी के लिए।
बताएं सुमित जी।
बाय का स्टॉक है अनिल जी, स्टॉक का भाव चल रहा है अड़सठ रुपए पचास पैसे, अड़सठ रुपए सत्तर पैसे। स्टॉक का नाम है मॉरपेन लैब, स्टॉक का नाम है मॉरपेन लैब। ये स्टॉक हमने पहले भी रिकमेंड किया है, अभी हायर लेवल्स पे आ चुका है और यहाँ से और ऊपर का मूव देखने को मिलेगा। आज स्टॉक के अंदर आ, कल का हाई ब्रेक हुआ है, वॉल्यूम्स के साथ ये पॉजिटिव प्राइस एक्शन देखने को मिल रहा है। तो मेरे को लग रहा है मोरपेन लैब में यहाँ पे चौहत्तर रुपए का पहला टारगेट बनेगा, अस्सी रुपए का दूसरा टारगेट बनेगा। मोरपेन लैब में यहाँ पे सी एम पी पे खरीदारी करके चलने का सलाह रहेगा। नीचे पे जो इसका स्टॉप लॉस बैठ रहा है सिक्सटी थ्री रुपीज फिफ्टी पैसे का बैठ रहा है, ऊपर में चौहत्तर रुपए से लेके अठहत्तर से अस्सी रुपए तक के लेवल जल्दी ही मोरपेन लैब में आने वाले दिनों में देखने को मिलेंगे। तो मोरपेन लैब में खरीदारी करके चलने का।
काटो। ओके, लगता है सुमित जी का ऑडियो हम तक नहीं पहुंचा है। आइए बढ़ते आगे। अगला बिगुल आशु सर के लिए, स्विंग के सुल्तान आशु मदान। बताएं आशु सर आपके स्प्रेड्स।
अनिल जी दो तीन कॉल्स हैं और एक दो अपडेट्स भी हैं, तो मैं चाहूँगा कि आप एक साथ ले लें तो अच्छा रहेगा। अनिल जी टाटा मोटर में भी कंसोलिडेशन जो तीन सौ साठ चालीस साठ चालीस पचपन पैंतालीस जो एक जो तीन सौ तीस के बाद का मूव आया था वो पूरी हो गई है, तो मुझे लगता है आगे पीछे करके अब टाटा मोटर नेक्स्ट मूव के लिए तैयार है। तो अनिल जी लेकिन स्प्रेड है इसके अंदर भी। अनिल जी जो स्प्रेड मैं दे रहा हूँ अभी टाटा मोटर का भी एक और स्टॉक का भी दूंगा। अनिल जी सारे वन is to one है, बड़े सेफ स्प्रेड है और आपको पैसे मतलब अगर आप राइट जाएंगे तो पैसे अच्छे आ जाएंगे और कोई टेंशन नहीं होगी। और आठ दिन के लिए अब स्प्रेड है क्योंकि आठ ट्रेडिंग सेशन रह गए हैं। तो अनिल जी टाटा मोटर की तीन सौ चालीस की कॉल लेनी है जिसका भाव है इक्कीस रुपए, तीन सौ चालीस की, और तीन सौ साठ की भाव कॉल बेचनी है जिसका भाव है दस रुपए। तो अनिल जी इक्कीस माइनस दस आपकी कॉस्ट होगी ग्यारह रुपए, तीन सौ चालीस प्लस ग्यारह तीन सौ इक्यावन रुपए का टाटा मोटर आपका लॉन्ग हो गया अनिल जी। भाव चल रहा है ऑलरेडी तीन सौ तिरपन चौवन रुपए। तो अनिल जी आप ऑलरेडी इन the money है, दस रुपए लगा के आपको दस रुपए मिल जाएंगे। अट्ठाईस सौ पचास का लॉट है अनिल जी। अगले छह सात दिन के लिए अगर अट्ठाईस हजार रुपए लगा के अट्ठाईस हजार मिलते हैं तो मुझे लगता है कि बहुत अच्छा ट्रेड है, क्योंकि यहां से अब ये दो तीन बार तीन सौ चौवन पचपन तिरपन कंसोलिडेशन के बाद तीन सौ बयालीस पैंतालीस आता है और वहां से चौथी बार आ गया है। अनिल जी अब ये ऊपर निकलने को तैयार है। तो पहला स्प्रेड तो है अनिल जी टाटा मोटर के अंदर। दूसरा स्प्रेड है अनिल जी ओ एन जी सी के अंदर। ओ एन जी सी भी Anil ji Anil ji in the money call लेनी है एक सौ बीस रुपए वाली, एक सौ बीस की एक कॉल लेनी है, एक सौ सत्ताईस पचास की एक बेचनी है। अनिल जी इसकी कॉस्ट आएगी साढ़े तीन रुपए के करीब। साढ़े तीन मतलब अनिल जी एक सौ बीस प्लस साढ़े तीन, एक सौ तेईस पचास का ओ एन जी सी अभी चल रहा है ऑलरेडी अनिल जी साढ़े पच्चीस रुपए, तो आप ऑलरेडी दो रुपए इन the money है सिर्फ तीन रुपए लगा के। तो अनिल जी सारे स्टॉक्स हैं जिनमें एक लॉन्ग अपने को स्प्रेड बनाने हैं वन is to one, क्योंकि एक्सपायरी तक इनमें एक अच्छी मूव दिखती है, जिसमें अदानी का मैंने जिक्र किया, टाटा मोटर, ओ एन जी सी, और अनिल जी हमने पहले जो औरो फार्मा उस दिन दिया था और कैडिला और एक एल आई सी का स्प्रेड बना हुआ है अनिल जी पाँच सौ पाँच सौ चालीस, कई लोग पूछते हैं कि पाँच सौ पैंतालीस गया, उसके बाद नीचे पाँच सौ पंद्रह भी आ गया। इन सारे स्प्रेड के साथ अनिल जी मुझे लगता है कि बैठे रहना चाहिए, अगले पांच सात दिन में सब प्रॉफिटेबल स्प्रेड्स कटेंगे, ये ये मेरा मानना है। और स्टॉक्स मैं अनिल जी सारे आपको बता चुका हूं और स्प्रेड सारे वन is to one है कि लिमिटेड पैसा लगा के आपको लिमिटेड गेन भी होगा, लेकिन चांसेस ऑफ गेन के अनिल जी बहुत ही हाई है।
ओके, तो आपके लिए दो बेहतरीन ट्रेड है, टाटा मोटर्स और ओ एन जी सी। यहाँ पर आप स्प्रेड बनाकर बाय कर सकते हैं। तीन सौ चालीस वाला कॉल ऑप्शन खरीदना है, तीन सौ साठ वाला बेचना है, एक सौ बीस वाला खरीदना है ओ एन जी सी का और एक सौ सत्ताईस पचास वाला बेचना है। तो ये है आपके लिए राय आशीष सर की तरफ से आती हुई बेहतरीन आपके लिए। आइए बढ़ते हैं आगे और वागले साहब तैयार हैं। वागले साहब के लिए बिल्कुल वागले का वंडर। जी वागले साहब बताएं सर।
अनिल जी, एक कैश स्टॉक मेरे रडार पर आया है, इसको फंडामेंटल्स की जरूरत नहीं है क्योंकि ये ऑलरेडी कवर हो चुका है। स्टॉक है मिधानी, दो सौ बारह के लेवल ब्रेकआउट पिछले नौ महीने का एक मल्टीपल हाई इसने तोड़ा है, अभी दो सौ चौदह दो सौ पंद्रह है, अभी दो सौ सोलह हो गया है। यहाँ पर ले ले दो सौ चौदह दो सौ तेरह तक आता है, ऐड करें, दो सौ सात का आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए। दो सौ चालीस तक के टारगेट मुझे दिखते हैं, दो से तीन दिन में भी चार दिन। थोड़ा सा पोजीशन लेंगे तो दो सौ साठ तक भी ये स्टॉक जा सकता है।
तो मिधानी लंबे समय से स्टॉक ने ज़्यादा परफॉर्म नहीं करा है, बट अब लग रहा है कि शायद इसका समय आते हुए दिख रहा है, खरीदारी करके चलें, यह है वागले साहब की सलाह। आइए कजारिया सिरामिक्स, इसके भी नतीजे आते हुए दिख रहे हैं। कुणाल जी आप जरा चार्ट पुल अप करें। छह सौ बावन करोड़ से बढ़कर नौ सौ तिरपन करोड़ की आय आई है, तो बहुत ही बढ़िया उछाल आपने आय के फ्रंट पर देखा है जहां तक कजारिया के नंबर्स का सवाल है। इसके अलावा देखें कामकाजी मुनाफा डबल से ज्यादा बढ़कर आया, तिरानवे करोड़ से बढ़कर एक सौ नब्बे करोड़ रुपए का कामकाजी मुनाफा हुआ है, वहां पर अच्छी बढ़त है। मार्जिन्स भी चौदह परसेंट से बढ़कर बीस परसेंट के आपको आते हुए दिखे हैं, तो दमदार नतीजे कजारिया सिरामिक से आ रहे हैं। और साथ ही मुनाफा पचास करोड़ से बढ़कर एक सौ सैंतीस करोड़ का आपको आते हुए दिखा है। बढ़िया नतीजे कुणाल जी कजारिया से आते हुए दिख रहे हैं। चार्ट्स पर कैसा लगता है स्टॉक सर?
देखिए चार्ट भी उतना ही बढ़िया है जितना बढ़िया नतीजे हैं। दीपांशु, एक हज़ार दस के ऊपर शुक्रवार को ही ब्रेकआउट आ गया था, एक हज़ार दस के ऊपर बंदी आई और आज आप देख रहे हैं रिजल्ट्स के बाद अब एक रैली बन रही, मुझे लगता है और ऊपर के लेवल्स आएंगे। यहाँ पर गिरावट में और मौजूदा स्तरों पर आप बाय कर सकते हैं। मुझे लगता है ग्यारह सौ तक आपको इसमें एक तेजी बनते हुए दिखेगी। एक हज़ार दस के नीचे जब तक स्टॉक नहीं जाता है लॉन्ग पोजीशन को होल्ड करना है। ग्यारह सौ इसके लिए टारगेट होगा जो एक दो दिन में आने आने की संभावना दिखती है।
ओके, तो ये है आपके लिए कजारिया पर राय। जबरदस्त नतीजे आते हुए दिखते हैं, साथ ही एक्सपेंशन के लिए भी कंपनी को मंजूरी मिल गई है। राजस्थान के प्लांट में कंपनी करेगी विस्तार। तो नजर रखिए कजारिया अच्छे नंबर्स आपको आते हुए दिख रहे हैं। पर आइए बाजार में कुछ और स्टॉक्स जहां पर आपको बढ़िया मोमेंटम बनते हुए दिख रहा है वहां पर डालते हैं नजर। मेटल स्टॉक्स तो अच्छी तेजी में आ ही रहे हैं, साथ ही हम देख रहे हैं सुबह से गोदरेज कंज्यूमर अच्छी एक्शन में आ रहा है। मुथूट फाइनेंस पर अच्छी मूव आपको अभी अभी आती हुई दिखी है और ये लगातार स्टॉक तेजी के ही ट्रेंड में रहा है और तेजी की तरफ बढ़ते हुए दिख रहा है मुथूट फाइनेंस। वागले साहब क्या करें मुथूट फाइनेंस के साथ?
दीपांशु, आज इसमें काफी अच्छा मोमेंटम दिखाई दे रहा है, लेकिन मैं थोड़ा सा इसमें चॉपी मूव हो सकता है, मेरे को डर उसी का है, ऊपर नीचे ये बहुत स्टॉक वोलेटाइल होता है। एक flag pattern in the making है। पंद्रह सौ बाईस पच्चीस के पार निकलने के बाद पंद्रह सौ साठ तक का ये वन वे मूव दे सकता है, तो मैं पंद्रह सौ बाईस के पार निकलने के बाद ही लूंगा, फिर पंद्रह सौ का मेरा स्टॉप लॉस होगा और पंद्रह सौ साठ का एक से दो दिनों का टारगेट होना चाहिए।
ओके, तो ये है आपके लिए मुथूट फाइनेंस पर राय वागले साहब की तरफ से। बढ़िया मोमेंटम में आपको ये काउंटर दिख रहा है। A U small finance bank, Kiran ji जरा इस पर राय दें क्योंकि बैंक Nifty अब तो अच्छी रिकवरी दिखा रहा है, पर जब बैंक Nifty में सुस्ती थी तो A U small finance bank एक ऐसा स्टॉक था जो अपनी गेंस होल्ड कर रहा था और उसके बाद भी देखिए अभी भी अपनी गेंस को होल्ड ही कर रहा है। क्या चल रहा है sir A U small finance bank में?
बिल्कुल, बहुत ही बेहतरीन मूव हमने देखी है पिछले लगभग एक महीने से, एक डेढ़ महीने से एक लगातार एक हायर टॉप हायर बॉटम बनाता जा रहा है, एक असेंडिंग चैनल में ट्रेड करता नजर आ रहा है और शुक्रवार के दिन इसने एक काफी बड़ी मूव दी थी, उसके ही कंटिन्यूएशन देखने को मिल रहा है। मुझे लगता है कि लॉन्ग पोजीशंस रखनी चाहिए। एक हज़ार चौवालीस का मेरा स्टॉप लॉस रहेगा और आते दिनों में ये स्टॉक लगभग एक हज़ार नौ सौ के आसपास के टारगेट्स दिलाते नजर आएंगे, जहां पे एक बार रिव्यू ले लेना चाहिए।
तो यह है आपके लिए A U small finance bank, नजर रखें इस काउंटर पर भी अच्छा एक्शन बन रहा है। पर आइए अनिल जी को क्या पसंद आ रहा है बाजार में, इस पर डालते हैं नजर, चलते हैं उनके पास आज के आ, कल के दो हज़ार के लिए।
दीप, खरीदारी करने की राय है पी एन बी में। पी एन बी पी एन बी में दो तरीके से आप खरीदारी कर सकते हैं, एक फ्यूचर्स के हिसाब से और दूसरा तैंतालीस रुपए का कॉल ऑप्शन भी खरीद सकते हैं। तैंतालीस रुपए का कॉल ऑप्शन एक रुपये पचहत्तर पैसे दो रुपए के आसपास ट्रेड करता हुआ दिखेगा आपको इस वक्त, अंदाज से मैं बता रहा हूँ। लास्ट मैंने देखा था एक पचहत्तर के आसपास था, एक पचहत्तर दो रुपये के आसपास का पी एन बी का ये तैंतालीस रुपये का कॉल ऑप्शन है। स्टॉप लॉस एक रुपये का रखिए, टारगेट तीन रुपये पचहत्तर पैसे, पाँच रुपये और छः रुपये, इन तीन टारगेट के लिए आपको खरीदारी करनी है। मैं दोहरा देता हूँ, तैंतालीस रुपये वाला कॉल ऑप्शन एक रुपये पचहत्तर पैसे में खरीदिए, एक रुपये का स्टॉप लॉस, तीन पचहत्तर, पाँच और छः, ये तीन टारगेट हो गए। दूसरा है पी एन बी का फ्यूचर, आप तैंतालीस रुपये के आसपास खरीद सकते हैं, स्टॉप लॉस आपका होना चाहिए इकतालीस रुपये के आसपास का, दो रुपये नीचे। ऊपर के टारगेट पैंतालीस, सैंतालीस और उनचास, forty five, forty seven, forty nine, इन तीन टारगेट के लिए आपको करनी चाहिए खरीदारी।
सरकारी बैंकों में अच्छी खासी खरीदारी दिख रही है। अभी अभी सुमित जी ने यूनियन बैंक भी खरीदारी करने की राय दी है। अभी एक और खबर जो आजकल में इस वीकेंड पे काफ़ी तेज़ी से चल रही थी कि जो पी एन बी का सबसे ज़्यादा बकाया जो मेहुल मेहुल चौकसी में है, उन्हें भारत लाने की भी तैयारी चल रही है, तो शायद रिकवरी और फास्ट होती हुई दिखे। कुल मिलाकर ओवरऑल सारे सरकारी बैंकों में खरीदारी का रुझान जबरदस्त चल रहा है और ऐसे में हमें लगता है कि ये स्टॉक है जो यहाँ से अच्छी तेजी दिखा सकता है। तो उस लिहाज से आप करें खरीदारी। पैंतालीस, सैंतालीस और उनचास ये तीन टारगेट के लिए इकतालीस रुपये का स्टॉप लॉस। और अगर आप ये तो फ्यूचर अगर आपको खरीदना है तो ये फ्यूचर्स के लेवल हैं, और जिनको आ, कम रिस्क लेनी है वो आ, अभी भी वक्त है, जैसा अभी आशीष सर कह रहे थे आठ ट्रेडिंग सेशन बचे हैं, तो उस हिसाब से पौने दो रुपये दो रुपये के आसपास आप इसका कॉल ऑप्शन खरीद सकते हैं, पौने चार, पाँच और छः के टारगेट के लिए। तो ये पी एन बी में खरीदारी करने की राय है। और एक बार चूंकि ऑप्शन ऑप्शन की मैं राय दे रहा हूं तो सोच रहा हूं सुमित जी हैं पैनल पे, तो सुनील जी के एक्सपर्टाइज का सुमित जी की एक्सपर्टाइज का फायदा ले लिया जाए। सुमित जी देखिए जरा पी एन बी के चार्ट्स।
अनिल जी बहुत सही कॉल दे दिया आपने, मेरे को पूरा पी एस यू सेक्टर मजबूत लग रहा है। जिस तरह की रिकवरी आज मार्केट्स में लोअर लेवल से देखने को मिली है, जैसे ही बैंक Nifty रिबाउंड मारेगा पी एस यू सेक्टर सबसे पहले रिबाउंड मारेगा। तो पी एन बी मैं रडार पे रख ही रहा था, बट मैं स्टॉप लॉस थोड़ा सा बड़ा बैठ रहा था, इसके लिए मैंने दिया नहीं और आपने दे दिया। बहुत अच्छा है अनिल जी, सैंतालीस उनचास तो देखने को मिलेंगे ही मिलेंगे। थोड़ा सा पोजिशन नजरिया देखेंगे अगर इसके अंदर तो मेरे को ये अब की बारी लगता है पचास का लेवल तोड़ेगा। खरीदारी करें और होल्ड करें दस पंद्रह दिनों के लिए, बहुत जल्दी बहुत अच्छा अपसाइड मूव स्टॉक के अंदर देखने को मिलेगा।
ओके, तो ये है आपके लिए खरीदारी करने की राय इस वक्त आती हुई सुमित जी की तरफ से भी। आइए बढ़ते हैं आगे। सेठी साहब हैं तैयार, ढाई बजने वाले हैं और सेठी साहब के लिए बिगुल सदाबहार सेठी साहब की शॉर्ट टर्म पिक्स। स्वागत है सेठी साहब आपका। बताएं सर आज क्या कॉम्बिनेशन है, कैश फ्यूचर्स दोनों?
Good afternoon Anil ji, good afternoon Deepanshu. Anil ji, आज दो स्टॉक में खरीदारी करनी है, एक कैश मार्केट का स्टॉक और एक फ्यूचर्स का स्टॉक।
अच्छा, तो फिर शुरुआत कीजिए कैश मार्केट के स्टॉक के साथ सर।
आ, बिल्कुल अनिल जी, देखिए कैश मार्केट का जो आज का स्टॉक है वो एक कॉमन हो गया, थोड़ी देर पहले मेरे रडार पे भी आया था और वागले जी ने अभी अभी रिकमेंड किया है, मिधानी मिश्र धातु निगम, जो कि एक पी एस यू स्टॉक है और मेटल सेक्टर का स्टॉक है, और ये कंपनी स्पेशलाइज एलॉय स्टील बनाती है और डिफेंस और एरोस्पेस ऐसे जो हाई टेक सेगमेंट है इनको कैटर करती है। इनके जो इस कंपनी के मार्जिन रेगुलर में भी जो मेटल कंपनीज है उनसे काफी बेहतर है। और इस स्टॉक को आज पिक करने के पीछे कारण भी है, एक तो बहुत दिनों से कंसोलिडेट कर रहा था एक सौ नब्बे दो सौ के लेवल्स पे और एक अच्छा जंप आज देखने को मिल रहा है। और ये कुछ भी नहीं हुआ, मुझे लगता है ये स्टॉक पिछले काफी महीनों से बाजार को अंडर परफॉर्म किया है और अब इसकी बारी आ गई है। और ये वैसे चूंकि डिफेंस के सेक्टर में है तो एक तो सरकार का फोकस है मेक इन इंडिया के ऊपर, डिफेंस के ऊपर, तो उसका फायदा होना है। फंडामेंटल दमदार है, बहुत ही अच्छे मार्जिन है, एक डेट फ्री बैलेंस शीट, अच्छे रिटर्न रेशियो। दिसंबर क्वार्टर बहुत अच्छा था, साठ करोड़ का पैट डिक्लेयर किया versus thirty two crore PAT Q one Q और इस जून को नतीजे मुझे लगता है इस तिमाही में अच्छे नतीजे भी आने चाहिए। शॉर्ट टर्म में ये स्टॉक यहाँ से दो सौ तीस दो सौ पैंतीस तक के लेवल्स एक्सपेक्ट करता हूँ और स्टॉप लॉस रखता है दो सौ दस रुपए
ओके, तो ये है आपके लिए राय, दो सौ दस के स्टॉप लॉस के साथ खरीदारी करने की राय मिश्र धातु निगम मिधानी में। तकनीकी तौर पर वागले साहब ने पकड़ा है इस स्टॉक को और फंडामेंटल तौर पर सेठी साहब की राय है इस वक्त दो सौ तीस दो सौ पैंतीस के टारगेट के लिए परफेक्ट। मेटल स्टॉक्स में तेजी है। बताएं सेठी साहब दूसरा स्टॉक आज के लिए।
का। दूसरा स्टॉक भी अनिल जी आ, बिल्कुल सिमिलर है, एक तो मेटल स्टॉक है, दूसरा पी एस यू स्टॉक है, बट एफ एंड ओ से है। स्टॉक का नाम है एन एम डी सी, जो कि मेरा एक पसंदीदा स्टॉक रहा है। अभी एक सौ सतासी रुपए का प्राइस है इसका जून के फ्यूचर्स का। एक बहुत ही दमदार कंपनी है। मैंने इस स्टॉक को सौ एक सौ दस तक के लेवल से रिकमेंड किया कई बार चैनल पे, और उसके बाद तो हमने दो सौ दस तक के लेवल भी देखे थे, बट अभी जो मेटल्स में एक्शन हुआ उसमें ये स्टॉक भी गिरा है। प्लस दूसरा एक बाजार में अटकलें चलती है कि इसका ओ एफ एस आ सकता है, तो वो एक हैंगओवर है। बट मुझे लगता है इस तिमाही के नतीजे अभी तक डेट आई नहीं है, नतीजे बहुत बहुत अच्छे होंगे because iron ore के प्राइजेस बहुत बड़े हैं। दूसरा जनवरी टू मार्च क्वार्टर में इनकी डोनीमलाई माइंस के ऑपरेशन भी शुरू हो गए, तो उनसे वॉल्यूम, उसके कारण वॉल्यूम्स में भी वृद्धि होगी। और स्टॉक वैसे ही है जैसे अनिल जी देखिए, सेल के रिजल्ट के पहले मैंने एफ एंड ओ में सेल बैन में था, फिर भी उसको एक इक्कीस बाईस बहुत कन्विक्शन के साथ खरीदने को बोला था। फिर रिजल्ट के बाद आज देखिए बहुत ही जल्दी एक सौ चालीस के लेवल आ गए। वैसे मुझे लगता है एन एम डी सी के भी जब कभी नतीजे की डेट आएगी ये स्टॉक भी वहां अच्छा कमाल करना चाहिए। इसका मेरा शॉर्ट टर्म में टारगेट है दो सौ रुपए का, स्टॉप लॉस रखना है एक सौ अस्सी रुपए का। मुझे लगता है ये स्टॉप लॉस वैसे चिंता नहीं करना, सिर्फ इतना ही है कि गवर्नमेंट अगर ओ एफ एस अनाउंस करती है, जो कि आमतौर पे करंट मार्केट प्राइस के नीचे होता है, तो अगर वो कुछ आ जाता है तो फिर स्टॉक थोड़ा पिट सकता है, but that would be the bottom of this stock और उस दिन बिल्कुल खरीदारी वापस से करनी रहेगी अनिल जी इसमें।
ओके, तो ये है आपके लिए राय इस वक्त एन एम डी सी में। मेरा धन्यवाद स्वीकार करें आप भी, और सुबह सुबह मैंने सुमित जी को भी दे दिया था। शुक्रवार को हमने एक सौ चौरासी रुपये के आसपास, एक सौ पचासी रुपये के आसपास खरीदारी करने की राय दी थी और वहां से स्टॉक देखिए एक सौ अट्ठासी का पहला टारगेट आज हिट कर गया है और उसके बाद एक सौ बानवे और एक सौ पचानवे के टारगेट के लिए भी आप होल्ड जरूर करें और दो सौ रुपये तक के टारगेट अब सेठी साहब ने दे दिए तो फिर डरने घबराने की जरूरत ही क्या है। तो यहाँ पर होल्ड करने की राय एन एम डी सी में एक सौ अस्सी के स्टॉप लॉस के साथ। तो सेठी साहब और सुमित जी दोनों बुलिश है एन एम डी सी पे, ये है परफेक्ट आपके लिए। आइए वक्त है अब ढाई बजे की स्ट्रेटेजी का, लेकिन उससे पहले तैयार हैं कुणाल जी अपनी स्पेशल पिक के साथ, तो उनके लिए बिल्कुल स्पेशल पिक का।
बताएं सर आपकी स्पेशल पिक।
अनिल जी बिल्कुल स्पेशल पिक है, खरीदारी करनी है टाटा मोटर्स के डी we are में। टाटा मोटर डी we are में खरीदारी की राय है। जबरदस्त तेजी बनती हुई दिख रही है अनिल जी। इसमें विशेष बात यह है कि जो निचले स्तरों से आज रिकवरी हुई है, यह इस बात का प्रमाण देता है कि स्टॉक में नीचे के लेवल्स पर बहुत मेजर बाइंग इंटरेस्ट है। तो टाटा मोटर डी we are पर इन स्तरों पर खरीदारी की राय है। स्टॉप लॉस छोटा सा रखें, एक सौ बासठ रुपए एक सौ बासठ के स्टॉप लॉस से टाटा मोटर डी we are में खरीदारी की राय है। पहला टारगेट एक सौ तिहत्तर रुपए का एक सौ तिहत्तर, दूसरा टारगेट एक सौ छिहत्तर का, एक सौ छिहत्तर के इवेंचुअल टारगेट के लिए टाटा मोटर डी we are में खरीदारी कराए।
बिल्कुल, टाटा मोटर्स दौड़ रहा है तो समय है टाटा मोटर्स डी we are पर भी फोकस करने का। टाटा मोटर्स आशु जी को पसंद और टाटा मोटर्स डी we are Kunal जी की तरफ से चार्ट कॉर्नर की पिक आपके लिए। पर आइए बाजार पर क्या व्यू बनाना चाहिए जानते हैं अनिल जी के साथ मार्केट स्ट्रैटेजी में। सर, बाजार का मूड माहौल ग्लोबली अगर आप देखें तो ठीक ठाक है। डाउ फ्यूचर्स थोड़े वॉलेटाइल रहे हैं, वापस आप पॉजिटिव टेरिटरी में आते हुए देख रहे हैं, करीबन पंद्रह बीस अंकों की तेजी है। नैस्डैक फ्यूचर्स में अच्छा एक्शन बना हुआ है। यूरोप की एक बार फिर से मजबूत शुरुआत हुई और फ्राइडे के सेशन में स्पेशली हमने देखा यूरोप के बाजारों में मजबूत एक्शन था। और बाकी अगर आप देखें कच्चे तेल में तेजी कायम है। गोल्ड और सिल्वर आज थोड़ी सी मुनाफा वसूली ज्यादा दिखा रहे हैं। बताएं सर, क्या करना चाहिए?
दीप देखिए, उससे पहले मैं आपको एक चीज़ बताऊं, एक महीने पहले, ठीक आज से एक महीने पहले चौदह मई को टाटा मोटर्स D we are S I P के तौर पर हमने दिया था। आमतौर पर बड़े स्टॉक्स, Nifty विफ्टी टाइप के स्टॉक्स जो होते हैं वो जनरली कम रडार पर आते हैं क्योंकि वो तेजी से उतना रिटर्न देते नहीं है। एक सौ सैंतालीस रुपये पर वो स्टॉक हमने दिया था, आज बीस रुपये ऊपर है, एक सौ सड़सठ, यानी कि करीबन करीबन आप देखिए बारह तेरह परसेंट के रिटर्न्स एक महीने में टाटा मोटर्स जैसे स्टॉक में टाटा मोटर्स के डी we are में आ चुके। तो एग्जैक्टली चौदह मई को एक सौ सैंतालीस रुपये पर एस I P stock था। यहाँ पर आप देख सकते हैं बढ़िया मजबूत रिटर्न। तो कई बार हम अगर बड़े स्टॉक्स देते हैं लेकिन उसमें भी एक्शन, और अगर आप महीने भर में देखें तो टाटा मोटर्स के लिहाज से, डी we are के लिहाज से बीस रुपये का महीने भर का मूव काफ़ी अच्छा कहा जा सकता है। जहाँ तक अब आइए बाजार का सवाल है, पहली चीज एक चीज जो साफ नजर आ रही है वो ये है डेटा को देखकर कि पंद्रह हज़ार सात सौ के नीचे Nifty बंद नहीं होगा। हालांकि हम उससे सौ पॉइंट ऊपर हैं तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं, आप भी कह सकते हैं सही भी है, लेकिन ये मैं नहीं कह रहा हूँ, डेटा कह रहे हैं। हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट उनचालीस लाख शेयरों का है पंद्रह हज़ार सात सौ के पुट ऑप्शन पर, जिसमें से चौदह लाख शेयर आज ही जुड़े किसी भी एक सिंगल स्ट्राइक प्राइस पर। देखिए कमजोरी के बाजार में अगर किसी ओपन इंटरेस्ट का एडिशन कहीं होना चाहिए तो वो कॉल्स में होना चाहिए सबसे ज़्यादा, लेकिन उसके विपरीत आज सबसे ज़्यादा ओपन इंटरेस्ट एडिशन हुआ है पुट में। और पुट में ओपन इंटरेस्ट एडिशन का मतलब है कि पुट राइटर्स एक्टिव है। पुट राइटर्स वो होते हैं जो तेजी करते हैं, यानी कि पंद्रह हज़ार सात सौ के लेवल पर पुट राइटर्स एक्टिव है, और वो भी तब जब उन्होंने पंद्रह हज़ार छह सौ के नीचे का लेवल देखा है, और उसके बावजूद पंद्रह हज़ार सात सौ पर अगर चौदह लाख शेयर आज जुड़े हैं, हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट पंद्रह हज़ार सात सौ के लेवल पर चालीस लाख शेयरों का। इसका मतलब यह है कि बाजार तेजी के भरपूर मूड में है और नया हाई बनाने की तैयारी में है और नए हाई पर बंद होने की तैयारी भी कर सकता है। तो पहली चीज़ ये कि अब आपके लिए आज के लिए रिस्क आपको पता है पंद्रह सात सौ के नीचे बंद नहीं होंगे। अब आइए ऊपर का लेवल कहाँ जा सकते हैं, पंद्रह आठ सौ जहां पर अभी आप हैं, यही आखिरी बाधा है। हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट पंद्रह हज़ार आठ सौ के कॉल पर है, वो भी लगभग सैंतीस लाख शेयर। तो पंद्रह सात सौ और पंद्रह आठ सौ के पुट और कॉल के बीच में ओपन इंटरेस्ट लगभग बराबरी का है, नौ दस लाख शेयर यहाँ पर जुड़े। तो पंद्रह हज़ार आठ सौ के ऊपर भी एक्सपायरी की, माफ कीजिएगा, क्लोजिंग की संभावनाएं आज कम दिखती है, लेकिन फिर भी जिस तेजी से बाजार ऊपर आने की कोशिश कर रहा है, अगर तीन बजे के पहले पहले तक पंद्रह हज़ार आठ सौ के ऊपर टिक गए तो फिर बाजार यहाँ से पचास पॉइंट और भाग सकता है और Nifty आज पंद्रह हज़ार आठ सौ पैंतीस का जो अब तक का लाइफ टाइम हाई है शुक्रवार का, उसके ऊपर भी क्लोजिंग देने की कोशिश कर सकता है। तो ये आपके लिए आज का लेवल है। तो अच्छी मजबूती के पंद्रह सात सौ पचास के नीचे बंद नहीं होंगे और पंद्रह सात सौ पचास से पंद्रह आठ सौ पचास के बीच में कहीं Nifty आज क्लोज होना चाहिए। मजबूती के पूरे संकेत आते हुए दिख रहे हैं वायदा कारोबार के डेटा से Nifty पर। अब आइए बैंक Nifty चौंतीस हज़ार नौ सौ के आसपास है। बैंक Nifty थोड़ा अटका हुआ है, पैंतीस हज़ार पार करना जरूरी है। फिलहाल जो डेटा मुझे दिख रहे हैं वो ऐसा बता रहे हैं कि बैंक Nifty पैंतीस हज़ार के ऊपर बंद नहीं होगा। जो मजबूती Nifty में दिख रही है वो बैंक Nifty में अभी तक नहीं दिख रही है ऊपर बंद होने की। Nifty पंद्रह आठ सौ के ऊपर फिर भी बंद हो सकता है, लेकिन बैंक Nifty में पंद्रह नौ पैंतीस हज़ार के ऊपर बंद होने की संभावना इसलिए कम दिख रही है दीप, पैंतीस हज़ार के पुट पर दस लाख शेयर है, कॉल्स में सत्रह लाख शेयर है, हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है, उसे पार करके बंद होना इतना आसान काम नहीं है। शायद बाजार एक दिन और लगाए, लेकिन अगर हो जाए तो अच्छी बात है। तो पैंतीस हज़ार का कॉल ऑप्शन जो सत्रह लाख है, अगर इसके ऊपर तीन बजे के पहले निकल कर टिके पैंतीस हज़ार के ऊपर बैंक Nifty पर, तो पैंतीस हज़ार पचहत्तर, पैंतीस हज़ार एक सौ पचास आज ये आपको आता हुआ दिख सकता है, यानी कि पचहत्तर से डेढ़ सौ पॉइंट की, हालांकि उसकी संभावना कम है। नीचे कितना जा सकते हैं, पैंतीस चौंतीस आठ सौ के नीचे भी बंद नहीं होंगे, तो पूरी संभावना जो दिख रही है कहीं कहीं चौंतीस आठ सौ से पैंतीस हज़ार की रेंज में शायद आज बैंक Nifty बंद होता दिखे। ओवरऑल रुझान पॉजिटिव साइड पर रखिए, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। डाउ फ्यूचर्स हल्के हरे निशान में, डेटा ठीक है। आज का जो कुछ एक करेक्शन अदानी ग्रुप के शेयरों की कमजोरी की वजह से आना था वो आपका आ गया, वो भी सेटल हो रहे हैं, तो मार्केट भी सेटल हो रहे हैं। आप देख लीजिए अदानी ग्रुप के भी सारे शेयर निचले स्तरों से रिकवर करते हुए दिख रहे हैं, अब उतनी कमजोरी दिखी नहीं, तो मेरे ख्याल से धीरे धीरे वो चीज़ें थोड़ी सी बेहतर होती हुई दिख रही है। ऐसे में आप अपनी पोजीशन को, तेजी की पोजीशन को बरकरार रखें, कोई दिक्कत नहीं, सिर्फ मैनेजेबल रखें और रिस्क अगर आपको लगती है तो एक ऑप्शंस के जरिए उसे हेज कर लें, सिंपल। जी दी
बिल्कुल, तो रिस्क मैनेजमेंट जरूरी है, पर मार्केट का मूड माहौल पॉजिटिव बना हुआ है। रेंज भी अनिल जी ने आपको दे दी है, पॉजिटिव मूव है। अगर इन रेंजेस को बाजार होल्ड करता है तो फिर आगे और अच्छी बड़ी मूव आपको आती हुई दिख सकती है। तो चलिए बाजार के एक्शन पर पूरी नजर है। अच्छी रिकवरी के बाद स्टेबल एक्शन बाजार में दिख रहा है। आ, नतीजों के लिहाज से आज सिर्फ कोल इंडिया एक बड़ा नतीजा है जिसका इंतजार है। आइए एक बार आशीष से जान लेते हैं किस तरह के रहेंगे कोल इंडिया के नतीजे। आशीष बताएं।
दीपांशु, नतीजे तो कमजोर देखने को मिलेंगे। पिछले साल के मुकाबले कंपनी का जो मुनाफा है इसमें आपको पच्चीस परसेंट की गिरावट देखने को मिलेगी। तीन हजार चार सौ सत्तावन करोड़ का आंकड़ा हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं। और क्योंकि ई ऑक्शन रियलाइजेशन प्रीमियम्स में अगर आप देखें तो पिछले साल के मुकाबले थोड़ी सी गिरावट है, इसके चलते मार्जिन्स में भी आपको दबाव देखने को मिलेगा। चौबीस पॉइंट चार परसेंट से घटकर उन्नीस पॉइंट सात परसेंट रहेंगे इनके एबिटा मार्जिन। कामकाजी मुनाफे में इक्कीस परसेंट की डी ग्रोथ देखने को मिलेगी और आय का आंकड़ा बेहद सपाट, पिछले साल के मुकाबले केवल दो प्रतिशत की गिरावट। लेकिन फोकस करना होगा कि क्षमता विस्तार के ऊपर मैनेजमेंट की क्या कमेंट्री आती है, उसके ऊपर कितना खर्च करते हैं, इसके चलते जो है बाकी डिविडेंड कितना अनाउंस होता है इसके ऊपर तो बाजार की नजर है ही, लेकिन पावर कंपनी से जो रिसीवेबल्स हैं इसमें कैसा ट्रेंड है, इतनी कितनी गिरावट है, ये कितनी रिसीवेबल्स इन्होंने रिकवर कर लिए हैं, इसके ऊपर फोकस रहेगा। लेकिन अगर आप केवल आंकड़ों के लिहाज से देखें तो नतीजे थोड़े कमजोर रहेंगे।
से देखें तो नतीजे डेफिनेटली कमजोर रहने वाले हैं, बट स्टॉक में अच्छा एक्शन रहा है। किरण जी, कोई राय कोल इंडिया पर? इंपॉर्टेंट लेवल्स नतीजों से पहले एक सौ साठ के करीब आज थोड़े दबाव के साथ ट्रेड कर रहा है सर।
थोड़ा सा दबाव देखने को मिल रहा है, पर मुझे नहीं लगता कि बहुत नीचे इधर से देखने को मिलेगा। एक सौ पचपन बहुत ही इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, जब तक इसके ऊपर है मैं मानता हूँ ये एक सौ सत्तर, एक सौ बहत्तर तक जाने की दमखम ये स्टॉक रखता है। शुक्रवार के दिन बहुत ही अच्छे वॉल्यूम्स के साथ इसने ब्रेकआउट दिया था, तो आज मार्केट की वजह से थोड़ा सा ये सबड्यूड है, पर मुझे लगता है कि आते एक दो दिनों में एक अच्छी मूव आपको जरूर देखने को मिलेगी।
ओके, तो ये है आपके लिए राय इस वक्त कोल इंडिया पर। आइए सिंह के सुल्तान आशु मदान साहब के लिए बिगुल बताएं आशु सर।
अनिल जी आपने पी एन बी बोला, लेकिन हमने अभी अपने क्लाइंट्स को अनिल जी सात चार सौ तीस रुपये की एस बी आई की कॉल लेने के लिए बोला। अनिल जी साढ़े दस ग्यारह का भाव है और मुझे एस बी आई लगता है कि यहाँ से अनिल जी कंसोलिडेट होकर चलेगा। और मैं हमेशा अनिल जी मेरा टेक रहता है कि अगर बैंक ऑफ बड़ौदा पी एन बी चलेंगे तो एस बी आई लीड करेगा। तो एस बी आई में अनिल जी भी कंसोलिडेशन जैसे टाटा मोटर की तरह हमने बात की है, मुझे लगता है कि एस बी आई में एक अच्छा मूव अगले दो चार दिन में और दस पंद्रह रुपये का मिलेगा। ये कॉल का भाव डबल भी हो सकता है, तो लेना कॉल से अनिल जी वो बेस्ट जरा सेफ्टी रहती है। तो चार सौ तीस की कॉल ग्यारह रुपये में एस बी आई की लेनी है अनिल जी, साढ़े सात रुपये का स्टॉप लॉस है, इसको रन करें। अनिल जी अभी थोड़ी देर पहले मैंने अदानी पोर्ट की बात की थी, अभी भी कर रहे थे अनिल जी, सात सौ तीस बत्तीस वाला सात सौ बयालीस हो गया अदानी पोर्ट। तो अनिल जी वो जो स्प्रेड के साथ है ना अनिल जी, नहीं तो अदानी पोर्ट किसी से लिया नहीं जाएगा जिसको लेना भी है। और अनिल जी ले सकते भी नहीं है क्योंकि जिनके पास पुराना कुछ भी होता है अनिल जी, आज एक्चुअली क्या होता है जब स्टॉक घट जाता है ना उसकी कोई बात नहीं करता। मैं आपको एक टिपिकल एग्जाम्पल देता हूँ भेल की। भेल की अनिल जी आज कोई बात नहीं कर रहा। आज मैं कहता हूँ कि भेल हम तेजी में थे, पैसे भी बनाए, ऊपर में ब्रेकआउट्स भी दिखे, लेकिन आज हम भेल की बात नहीं करेंगे। तो अनिल जी डिसिप्लिन ये कहता है कि ऐसा भेल है इस वक्त कंसोलिडेट कर रहा है। अनिल जी बहुत लोग पूछेंगे भेल का क्या करना है, तो आज अनिल जी भेल में भी वो नीचे पैनिक बन गया, अदानी अदानी के ग्रुप में भी पैनिक बन गया। जब भी कोई नेगेटिव न्यूज आती है बाजार फंडामेंटल्स में कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो वो जो डिप्स होते हैं अनिल जी वो उनके लिए होते हैं जिनका मतलब अब वो उस लॉस को हम कुछ नहीं कर सकते कि अगर आप हर भाव पे ऊपर में, मैंने आपको परसों तरसों दो चार दिन पहले अनिल जी एक बात बोली थी, चाहे वो मार्केट हो चाहे वो स्टॉक हो, एक लेवल के बाद ना अनिल जी ऐसी नॉइज होती है कि उसको आपको इग्नोर करना पड़ता है। अदानी में परसों और आज में कोई फंडामेंटल चेंज नहीं होगा, लेकिन अनिल जी एक भाव के बाद उस नॉइज को छोड़ना पड़ता है कि निकल गया तो निकल गया। लाइक वाइज बहुत सारे स्टॉक्स में होता है। तो अनिल जी मुझे लगता है कि भेल में भी कंसोलिडेशन है, अगर किसी के पास ऊपर की डिलीवरी है चौहत्तर पचहत्तर की तो वो भी रखे, कोई घबराने की बात नहीं है। और एस बी आई लेने के लिए अनिल जी मैंने अभी आपको बोला ही है, बिल्कुल एस बी आई ले।
ओके, तो एस बी आई में कर खरीदा सर लगे हाथ, इसका भी बता दो, भारती एयरटेल में बहुत लोग फंसे हुए, उनको क्या करना है?
अनिल जी भारती की तो मैंने बात बिल्कुल बंद कर दी, आपको पता है। अनिल जी देखिए मैं हर बार मानता हूं कि पैसे लिमिटेड है अनिल जी, मतलब पैसे लिमिटेड है, अपॉर्चुनिटी ज्यादा है, तो हमें उस जगह रहना है जहां पे अनिल जी वो है। इस वक्त तो अनिल जी इतने स्प्रेड बने हुए हैं, कैडिला, एल आई सी, मतलब क्लाइंट्स भी कई बार कहते हैं कि क्या अब चल रहे हैं, तो अनिल जी चल रहे हैं, we have to make the most of it. तो अनिल जी इस वक्त तो जहां पैसे बन रहे हैं वहां पे करें, हमें किसी से किसी शेयर से अलग से प्यार है वो प्यार रख लेंगे, लेकिन पैसे तो बनाने हैं ना अनिल जी लोगों के लिए। अनिल जी ये टाइम है, अच्छे पैसे बन जाएंगे, काम आएंगे आगे के लिए भी, लेकिन रिटेंशन बहुत जरूरी है।
तो ये है आपके लिए भारती एयरटेल पर राय आपके लिए। आइए बढ़ते आगे और इस वक्त मझगांव डॉक के टॉप मैनेजमेंट हमारे साथ कार्यक्रम में शामिल हो रहे हैं। हाल ही में कंपनी के नतीजे आए थे, बेहद दमदार नतीजे रहे। कंपनी के चेयरमैन और managing director vice admiral Narayan Prasad साहब हमारे साथ कार्यक्रम में शामिल हो रहे हैं। सर नमस्कार, स्वागत है आपका, बहुत बहुत धन्यवाद Zee Business के लिए वक्त निकालने के लिए। बहुत ही तगड़े रिजल्ट रहे हैं आपकी इस तिमाही में, जो मैं देख रहा था। आय भले ही छह परसेंट बढ़कर आई हो, लेकिन कामकाजी मुनाफा नुकसान से तैंतालीस करोड़ के मुनाफे पे आता हुआ दिखा है। मार्जिन चार परसेंट के रहे हैं और मुनाफा साढ़े चार सौ परसेंट से ज्यादा बढ़कर दो सौ तीस करोड़ पर पहुंचा है। आ, सबसे पहले बताएं सर, इस तिमाही की क्या बड़ी हाईलाइट्स रही जिनके दम पर कंपनी ने शानदार प्रदर्शन किया है?
धन्यवाद, वेरी वाइब्रेंट गुड आफ्टरनून। और इस तिमाही इस तिमाही के के अंदर हमने ऐसे को कुछ बहुत सारे अंतर डिफरेंट काम नहीं करे हुए हैं, बट जो इस साल की जो ओवरऑल परफॉर्मेंस रही है इस कोविड के पश्चात भी वो शानदार रहा है। हमने एक सबमरीन जो है वो ऑलरेडी भारतीय नौसेना को सुपुर्द कर दिया है, वो उसकी कमीशनिंग हो गई है। तो इसके तहत हमने अभी तक प्रोजेक्ट पचहत्तर के तहत जहां हमने छह पनडुब्बियां बनानी थी, हमने तीन भारतीय नौसेना को ऑलरेडी सुपुर्द कर दिया है और ये हमारा तीसरा था। और हमारी पूरी कोशिश है कि इस साल के अंत तक प्रोजेक्ट पंद्रह ब्रावो जो एक डिस्ट्रॉयर क्लास की जहाज है, वो उसमें से जो चार हम बना रहे हैं फिलहाल, उसमें से हम एक भारतीय नौसेना को सुपुर्द कर दें और हम अपनी जो चौथी पनडुब्बी है उसको भी हम भारतीय नौसेना को डिलीवर कर दें।
ओके, तो ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग एक्शन हुआ है जो एक आपने भारतीय नौसेना को ये आ, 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 समर्पित किया है। सर अभी बताएं कि ऑर्डर बुक की क्या सिचुएशन है, फिलहाल कितने ऑर्डर्स आपके पास में है, आगे की रेवेन्यू विजिबिलिटी किस तरह की है और ये वित्त वर्ष पूरा ये जो फाइनेंशियल ईयर है इसमें किस तरह का रेवेन्यू आने की संभावना है मझगांव डॉक के लिए?
जैसा आप जानते हैं, हमारी ऑडिटेड बुक की रिकॉर्ड्स ऑलरेडी मार्केट में पहुंच गई है। हमने इस साल उन्नीस बीस की कंपैरिजन में करीब टेन परसेंट हमारी परफॉर्मेंस थोड़ी सी कम हुई है कोविड की वजह से। तो पिछले साल दो हज़ार उन्नीस बीस में हमने पाँच हज़ार के करीब वैल्यू ऑफ प्रोडक्शन किया था, जो हमारी रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन है, और इस साल करीब चार हज़ार पचास करोड़ हुई है। अगले आने वाले समय में जैसा आप जानते हैं कि हमारे पास जो एग्जीक्यूटिबल ऑर्डर बुक है वो तकरीबन पचास हजार करोड़ बची हुई है। इसके तहत हमने चार प्रोजेक्ट फिफ्टीन ब्रावो की डिस्ट्रॉयर बनाने हैं, चार फिफ्टीन सेवनटीन अल्फा के स्टेल्थ फ्रिगेट बनाने हैं, और छह में से जो तीन पनडुब्बियां हैं वो भी तीन पनडुब्बियां हमने बनानी है। इसकी पूरी जो एक वैल्यू ऑफ प्रोडक्शन आती है जो हमारे पास बची हुई है वो करीब पचास हजार करोड़ है। और ये जो हमारा जो फाइनेंशियल ईयर चल रहा है इक्कीस बीस, जिसमें हमने कोरोना की पूरी रंगत देखी है, सेकेंड वेव भी देखा है, फर्स्ट वेव भी देखा है, हम पूरी कोशिश कर रहे हैं कि हम इन दोनों के बीच के आंकड़े के नजदीक आए और अगर हम पांच हजार करोड़ तक पहुंच सकते हैं तो हम पूरी कोशिश करेंगे।
ओके, आ, अभी हाल ही में जो खबर आई सर हफ्ते भर पहले, वो सरकार की तरफ से कुछ छह कन्वेंशनल कन्वेंशनल सबमरीन्स के जो ऑर्डर्स हैं उनको क्लियर करने की बात हुई है, उसको लेकर आपकी कंपनी का क्या इरादा है? क्या वहां पर आप बिड करने जा रहे हैं, वहां पर किस तरह का बिजनेस आपको मिल सकता है?
ये जो आजकल खा आजकल खबरों में जो अच्छी तरह से छाया हुआ है और पूर्ण रूपेण छाया हुआ है, जो कि एक one of the largest defence deal होने की संभावना है, तो जो D S C defence acquisition council है उसको उन्होंने मान्यता दे दी है for construction of six in number air independent propulsion fitted conventional submarines. और इसके तहत दो स्ट्रेटेजिक पार्टनर जो आइडेंटिफाई करे गए हुए हैं वो मेसर्स एल एन टी है और Mazagon Dock Ship Builders Limited है। इसकी पूरी वैल्यू तकरीबन पचास हजार करोड़ के होएगी। और ये जो है आज की तारीख से अगर आप लीजिए तो कॉन्ट्रैक्ट कंक्लूजन में तकरीबन तीन साल तक लगने की संभावना बन रही है। तो जहां तक एल एन टी और Mazagon Dock Ship Builders as a strategic partner है, हम दोनों पूर्ण रूप रूपेण इसमें लगे हुए हैं। और मैं अपना दावा ज्यादा शानदार ढंग से इसलिए पेश करना चाहूंगा कि आज तक की तारीख में कन्वेंशनल सबमरीन बनाने के क्षेत्र में मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स ने ही सिर्फ काम किया हुआ है, उसने ही सिर्फ कन्वेंशनल सबमरीन्स दो H D W submarine Germany technology की सहायता से बनाई हुई है, और अभी जो हम छह बना रहे हैं वो आ, नेवल नेवल ग्रुप फ्रांस की सहायता से हम बना रहे हैं। और इसके अलावा कन्वेंशनल सबमरीन हमारे देश में किसी ने नहीं बनाया है। तो हम बहुत ही कॉन्फिडेंट हैं कि ये प्रोजेक्ट जो है वो मझगांव डॉक शिप बिल्डर्स लेने में सक्षम होएगी।
ठीक बात है। नारायण प्रसाद साहब, सर ये बताएं कि चूंकि कमोडिटीज़ के दाम बड़े बढ़ रहे हैं तो हो सकता है आपके लिए भी रॉ मटेरियल की कॉस्ट बढ़े, आ, क्या वाकई में ऐसा हो रहा है और ऐसे में क्या आप आ, अपने मार्जिन्स मेंटेन कर पाएंगे? आ, क्या है स्टेटस सर?
हमारी जो मार्जिन्स हैं, हम जितने भी ऑर्डर अभी एग्जीक्यूट कर रहे हैं वो भारतीय सरकार जो है डिफेंस से जो हमें ऑर्डर्स मिलते हैं वो दो तरह के ऑर्डर्स होते हैं, एक नॉमिनेशन बेसिस और दूसरा है कॉम्पिटिटिव बिडिंग। तो हमारे पास जो ऑर्डर बुक हमारे पास है करीब पचास हजार करोड़ के, और शुरुआत में ये पचासी हजार करोड़ थे, तो ये सभी हमें नॉमिनेशन बेसिस के ऊपर मिले हैं। और जो डिफेंस एक्विजिशन प्रोसीजर्स हैं D A P two zero two zero, इसके तहत ये जो मार्जिन एक ऑलरेडी फिक्स करी हुई है, ये मार्जिन सेवन पॉइंट फाइव परसेंट जिसको बढ़ा करके एट परसेंट किया हुआ है, लेकिन बाकी सारे खर्चों को ध्यान में रखते हुए ये तकरीबन करीब three point eight to four point five percent के करीब मार्जिन हमारी आती है। और ये हम मार्जिन बरकरार रहेंगे, लेकिन जितने भी कॉम्पिटिटिव बिडिंग है उसमें इस मार्जिन को इजाफा मिलने की संभावना है।
ओके
और चूंकि हम ये जो सबमरीन बनाने की प्रक्रिया एक कॉम्पिटिटिव बिडिंग के तहत हो रही है, तो उसमें मार्जिन और आगे बढ़ने की संभावना दिख रही है।
ओके, तो ये है आपके लिए पूरा का पूरा आगे का डायरेक्शन। बहुत बहुत शुक्रिया नारायण प्रसाद साहब हमारे लिए वक्त निकालने के लिए, और एक बार फिर से आपकी कंपनी की शानदार परफॉर्मेंस पर आपको बहुत बहुत बधाई और इस फाइनेंशियल ईयर के लिए हमारी शुभकामनाएं भी। धन्यवाद सर हमारे लिए वक्त निकालने के लिए।
बहुत thank you, बहुत बहुत धन्यवाद।
ओके, तो मझगांव डॉक ये है कंपनी जी, जय हिंद सर।
जय हिंद।
आ, तो मझगांव डॉक ये है वो कंपनी जिसका हमने आपके साथ इंटरव्यू अभी करवाया, तो बहुत ही बढ़िया आगे का आउटलुक मैनेजमेंट की तरफ से आता हुआ आपके लिए। ये है इस वक्त का पूरा एक्शन। दीप।
सर, और मझगांव डॉक पर तो आपकी भी ज़बरदस्त कॉल रही है, हाई कन्विक्शन स्टॉक रहा है आपका जब से I P O आई है। और देखिए पिछले हफ्ते इन पर्टिकुलर क्या ज़बरदस्त तेज़ी हमने मझगांव डॉक पर आती हुई देखी और मैनेजमेंट भी कह रही है आने वाले समय के लिए अच्छे एग्जीक्यूशन की तैयारी में है। आइए कुछ कॉल्स हमारे एक्सपर्ट से की तरफ से तैयार हैं। पंद्रह आठ सौ के ऊपर वापस Nifty आ चुका है। चलते हैं सुमित जी के पास, सुमित के सुपर हिट के लिए।
बताएं सुमित जी।
दीपांशु, बाय का स्टॉक है, स्टॉक का भाव चल रहा है इक्यावन रुपए इक्यावन रुपए पच्चीस पैसे और ये स्टॉक मैं तीस रुपए के लेवल से रिकमेंड कर रहा हूँ और अब पचास के ऊपर आ चुका है और अब ये यहाँ से और ऊपर का मूव दिखाने को तैयार है। स्टॉक का नाम है रिको ऑटो। रिको ऑटो ये स्टॉक अभी यहाँ से एक ब्रेकआउट दिखा रहा है, नवंबर दो हज़ार उन्नीस के हाई ब्रेक कर रहा है, रिसेंट के हाई ब्रेक कर चुका है, फ्लैग पैटर्न का ब्रेकआउट है, daily chart, weekly chart, monthly chart तीनों में अच्छा दिख रहा है। मेरे को ऐसा लग रहा है कि रिको ऑटो में यहाँ से एक बढ़िया अपसाइड मूव देखने को मिलेगा और स्टॉक यहाँ से आठ से दस परसेंट का मिनिमम अपसाइड मूव ऊपर में दिखाएगा। छप्पन रुपए से लेकर बासठ रुपए तक के लेवल स्टॉक के अंदर जल्दी ही आने वाले दिनों में शॉर्ट टर्म में देखने को मिल सकते हैं। स्टॉप लॉस भी इसके अंदर यहाँ पे नीचे में छोटा सा लगाना है, फोर्टी नाइन रुपीज का एस एल लगा के रिको ऑटो में खरीदारी करें। छप्पन रुपए से लेकर बासठ रुपए तक के लेवल जल्दी शॉर्ट टर्म के अंदर रिको ऑटो में देखने को मिल सकते हैं।
ओके, तो रिको ऑटो बड़े टारगेट्स के लिए करें खरीदारी, यह है सुमित जी की राय। आइए एक बेगुल सचित जी के लिए बीटीएसटीटी। बताएं सचित जी। सचित जी आपका ऑडियो म्यूट हो गया है सर, अनम्यूट करके बताएं।
सॉरी दीपांशु, दीपांशु खरीदारी करनी है ब्रिटानिया इस पर्टिकुलर काउंटर में। uh, जिस तरीके से इसका स्ट्रक्चर है, पिछले चार दिनों के पुल बैक के बाद एक अच्छा रिबाउंड अपने दो सौ डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है, तो मुझे जल्द पर्टिकुलर स्टॉक में एक ब्रेकआउट आ सकता है। सो थर्टी सिक्स सिक्सटी फाइव के टारगेट के लिए यहाँ पर खरीदारी करने की सलाह होगी। आपको स्टॉप लॉस लगाना है अराउंड थर्टी फाइव सिक्सटी के आसपास एंड फ्रेश पोजीशंस ऐड करने हैं ब्रिटानिया इस पर्टिकुलर काउंटर में।
ओके, तो लंबे समय बाद ब्रिटानिया पर मोमेंटम आते हुए दिख रहा है। आज हम देख रहे हैं डिफेंसिव्स पर एक्शन है, F M C जी stocks, Godrej consumer सुबह से अच्छा परफॉर्म कर रहा है, मैरिको डाबर में भी मूवमेंट देखा और अब ब्रिटानिया की भी बारी आपको आती हुई दिख रही है। पर देखते हैं अनिल सर को क्या पसंद है, चलते हैं उनके पास एक और कल के दो हज़ार के लिए। बताएं सर।
दीप, खरीदारी करने की राय और खरीदना है पावर ग्रिड। दो सौ सैंतालीस रुपये पचास पैसे के आसपास इसके फ्यूचर्स चल रहे हैं, तो चाहे तो आप फ्यूचर्स में खरीदारी कर लें। दो सौ बयालीस, दो सौ बयालीस का आपका स्टॉप लॉस का लेवल होना चाहिए। दो सौ बावन, दो सौ सत्तावन, दो सौ बावन, दो सौ सत्तावन और दो सौ साठ, ये तीन टारगेट रखने हैं और ये टारगेट रखने हैं आपको सत्रह मई तक। आज कितनी है? चौदह तारीख, ठीक है, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, चार दिन गुरुवार तक के लिए आपको करनी है खरीदारी। ये पोजिशनल है और क्यों करनी है गुरुवार तक की खरीदारी वो बता देता हूं। वो इसलिए कि गुरुवार को आने वाले नतीजे और साथ ही बोनस पर भी विचार होगा, तो कंपनी बोनस देने की भी तैयारी में है और साथ ही रिजल्ट्स भी आने की तैयारी में, तो रिजल्ट और बोनस के पहले एक मौका खरीदारी का बन सकता है। बाजार के उतार चढ़ाव में जिन लोगों को रिस्क कम लेनी है वो दो सौ पचास रुपये वाला कॉल ऑप्शन खरीद लीजिए। छः सवा छः रुपये के आसपास ये कॉल ऑप्शन मिल रहा है, छः से सवा छः के आसपास यहाँ खरीदारी कर सकते हैं आप।
नीचे स्टॉप लॉस तीन रुपए का लगाइए, ऊपर में टारगेट नौ रुपए ग्यारह रुपए के दो छोटे टारगेट के लिए खरीदिए। और अगर रिजल्ट्स वगैरह बढ़िया है और स्टॉक का अच्छा एक्शन दिखा देता है तो तीसरा टारगेट पंद्रह रुपए का बनेगा। तो आप दोनों नोट कर लें। फ्यूचर्स का तो आपने नोट कर ही लिया, दो सौ बयालीस का स्टॉप लॉस है, दो सौ बयालीस का, दो सौ बावन, दो सौ सत्तावन, दो सौ साठ, दो सौ बावन, दो सौ सत्तावन, दो सौ साठ तीन टारगेट है। और अगर फ्यूचर्स के बजाय ऑप्शंस में खरीदना चाहते हैं तो दो सौ पचास रुपए वाला कॉल ऑप्शन आपको खरीदना है छह सवा छह रुपए के आसपास, तीन रुपए का स्टॉप लॉस होगा, ऊपर नौ, ग्यारह और पंद्रह, ये तीन टारगेट के लिए करनी है खरीदारी। पावर ग्रिड, मुझे याद है पावर ग्रिड कुछ दिनों पहले वागले साहब की तरफ से भी खरीदारी करने की राय आई थी, थी। आमतौर पर वागले साहब N T P C, power grid इस तरह के शेयरों पर नज़र डालते नहीं है, आ, लेकिन कभी कभी उनकी नज़र पड़ जाती है। जरा एक बार वागले साहब जाने अनजाने में, चाहे अनचाहे भी मेरे बोलने से नज़र डालिए जरा।
अनिल जी, पिछले हफ्ते में जो पैटर्न बना है उसका ये इम्पैक्ट है और आपने बिल्कुल सही स्पॉट किया है। मैं पूरी तरह से आपके साथ में हूँ। Inverse head and shoulder pattern जो बहुत पावरफुल होता है। मेरा दो सौ साठ का टारगेट है, अभी दो सौ उनचास है। तो आप आपका टारगेट मैंने सुना नहीं है, बट दो सौ साठ तक ये मूव कंटिन्यू होनी चाहिए, शायद एक से दो दिन लग सकते हैं। और आपका स्टॉप लॉस दो सौ चौवालीस पचास का होना चाहिए।
का टारगेट अनिल जी का भी है और उससे पहले दो सौ सत्तावन और दो सौ बावन ये भी टारगेट्स हैं। तो अनिल जी, सोच तो मिल रही है आपकी और वागले साहब की, और मोमेंटम में भी है स्टॉक नतीजों से पहले सर।
बिल्कुल, तो ये है दो सौ साठ रुपए तक के टारगेट मेरे और वागले साहब दोनों के सेम सेम है, एकदम परफेक्ट। और आ, सचिन जी ने भी अभी मैसेज करके भेजा कि उन्होंने भी मंडे वाले शो में, पिछले मंडे के शो में दो सौ तैंतीस रुपए में खरीदारी करने की राय दी थी पावर ग्रिड की, उनकी तरफ से भी खरीदारी की राय आई थी। आइए बढ़ते हैं आगे और अब वक्त है नितिन जी से मुलाकात करने का, Nifty के निशानेबाज नितिन मुरारका। नितिन जी की तरफ से पिछले चार हीरो या जीरो कॉल बहुत ही बढ़िया सुपरहिट हुए एक्सपायरी के दिन। आइए अब जानते हैं नितिन जी से कि कौन सा स्टॉक आज उनके रडार पर है। बताएं नितिन जी।
जी, आप Nifty की हम पंद्रह हजार आठ सौ की कॉल ऑप्शन लेंगे जो इक्यासी, बयासी ऐसे मिलेगी हमें। स्टॉप लॉस इसका पचपन रुपए का रखेंगे और टारगेट एक सौ बीस रुपए का रखेंगे। तो एट the money call है, पंद्रह आठ सौ की कॉल ऑप्शन लेने की सलाह है।
ओके, Nifty पर पंद्रह हज़ार आठ सौ की call option at the money, पंद्रह हज़ार आठ सौ पंद्रह के आसपास Nifty इस वक्त ट्रेड करता हुआ दिख रहा है। इक्यासी बयासी रुपए के आसपास ये कॉल ऑप्शन मिल रहा है, हरे निशान में आ चुका है बाजार, डे हाई पर ट्रेड करता हुआ आपको नजर आएगा इस वक्त। और बढ़िया एक्शन इस वक्त होता हुआ दिख रहा है मार्केट में आपके लिए, फर्स्ट क्लास परफेक्ट, कोई चिंता और टेंशन की बात है नहीं। तो बढ़िया एक्शन आपके सामने इस वक्त बाजार में होता हुआ नजर आएगा, बहुत ही बढ़िया एक्शन है इस वक्त।
और कुछ स्टॉक्स हैं जहां पर एक्शन भरपूर होता हुआ दिख रहा है और वहां पर भी हम हमारे एक्सपर्ट से राय लेंगे। लेकिन इस बीच ढेर सारे स्टॉक्स रिकवरी के मूड में आते हुए दिख रहे हैं। अदानी ग्रुप के सारे शेयरों में तगड़ी रिकवरी आती हुई दिख रही है निचले स्तरों से। देखिए अदानी एंटरप्राइजेस बारह सौ से चौदह सौ पचास, ढाई सौ रुपये रिकवर होता हुआ। अदानी पोर्ट छह सौ बयासी से सात सौ छप्पन ये रिकवर होता दिखा है। अदानी पोर्ट में सात सौ अट्ठाईस रुपए पर कॉल ऑप्शन बनाने की, स्प्रेड बनाने की राय दी थी आशु सर ने। आशु सर सात सौ साठ रुपए का आपने सामने बेचा है, so almost I think peak profit के आसपास पहुंच चुका है। यहां पर प्रॉफिट बुक कर लिया जाए या रुकना है?
अनिल जी बिल्कुल रुकना है, इसको तो जाने दीजिए, ये तो पूरा जो बीच का पैसा है पूरा का पूरा आएगा अनिल जी, मतलब ये तो पूरा पैसा आएगा इसमें, तो अगर और बीस पच्चीस रुपए बढ़ गया कोई इसमें दिक्कत ही नहीं है, जितना ऊपर जाए बढ़िया अनिल जी, पूरा पैसा आ जाएगा इसका। बीच का जो वो है पैंतीस रुपए के करीब आ जाएंगे पर लॉट के अंदर अनिल जी, जिससे जिसने भी बनाया है, तो बिल्कुल चलने दें। आप देखिए अभी सात सौ तीस से अनिल जी सात सौ अट्ठावन रुपए का फ्यूचर हो गया किस तरह से।
नहीं तो लेकिन
हाँ जी
ना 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 एक मिनट आशु सर, आशु सर अगर सात सौ साठ के ऊपर अब जाएगा तो आप तो सात सौ साठ का कॉल बेच कर बैठे हैं अगर, तो फिर उसके ऊपर तो कितना भी जाए आपका प्रॉफिट तो फिक्स हो गया। अब उसके जा, उससे तो आप प्रॉफिट बढ़ेगा नहीं ना, इस आप तो फिक्स हो गया ना प्रॉफिट तो पैंतीस रुपए का करीबन, करेक्ट?
अब अभी अनिल जी नहीं प्रॉफिट अनिल जी अभी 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 प्रॉफिट ज्यादा नहीं आएगा थोड़ा, हाँ नहीं, पर अनिल जी अभी प्रॉफिट ज्यादा नहीं आएगा, आपको वेट करना पड़ेगा, क्योंकि अभी आप अगर सात सौ साठ का भाव हो गया है और अनिल जी सात सौ साठ की जो अदानी पोर्ट की कॉल का भाव है पैंतालीस रुपए है, तो सात सौ सात पैंतालीस आठ सौ पांच रुपए बन रहा है, तो वो पैंतालीस रुपए अनिल जी जीरो होने दीजिए तब पूरा पैसा आएगा, या पांच दस रुपए रह जाएगी, या जो हमने जो जो ली है साठ रुपए वाली वो एक सौ पांच रुपए हो जाएगी।
हम्म आ
तो अनिल जी इस, इसको चलने देना है, बिल्कुल शांति से बैठे रहिए, कोई दिक्कत नहीं है। मैंने अनिल जी आपको एक बात बोली, जिसको दो पांच सौ शेयर भी लेने थे, अगर कल हम साढ़े आठ सौ में ले रहे थे कि साढ़े नौ सौ का टारगेट है, कल और आज में फंडामेंटल चेंज नहीं हुए। अनिल जी देखिए अगर जो फ्रीज हुए हैं अकाउंट या कुछ हुए हैं उससे तो बल्कि सेलिंग नहीं आएगी, unless there is something illegal. अगर कोई इलीगल चीज नहीं है अनिल जी पूरे एपिसोड के अंदर, तो अनिल जी सारी की सारी रिकवरी बहुत शार्प शार्प होगी। बाकी ये जो टेक्निकल मैटर्स हैं ये ऊपर नीचे होते रहते हैं, इसके लिए बहुत अच्छी करेक्शन मिली है। एंड पर्टिकुलरली अदानी पोर्ट्स में अनिल जी हम बड़े पॉजिटिव थे कि इस रेट पर तो छोड़ना नहीं चाहिए, बट यस ये मोमेंटम ऐसा है कि आप बीस तीस रुपए का स्टॉप लॉस लगाता कोई तो हो जाता, तो ऐसे बीस तीस रुपए का अनिल जी कॉस्ट लगा के बिल्कुल बैठ जाइए, पूरे पैसे आ जाएंगे अनिल जी।
परफेक्ट। तो ये है आपके लिए राय इस वक्त आती हुई अदानी पोर्ट पर आशीष सर की कॉल सुपर हिट, शानदार, और शो के दौरान ही आपके लिए मुनाफा भरपूर होता हुआ दिख रहा है। देखिए इतने रिस्की स्टॉक्स में जहां बड़ी वॉलेटिलिटी होती है, बड़ा मौका होता है, वहां पर इस तरह की इस ओके आ, इस बीच खबर आती दिख रही है। एक बार फॉरेन फंड के खाते फ्रीज होने की खबर गलत बताई जा रही है, ये इंटरेस्टिंग खबर आती हुई दिख रही है। जरा एक बार दीप जरा ये खबर पढ़ें आप, और मैं एक बार इसके सोर्स का भी पता लगाता हूँ कि खबर कहाँ से आई है, वो भी देख लिया जाए जल्दी से। एक बार दीप जरा बताइए।
बिल्कुल सर, कुछ खबरें बाजार में यही चल रही हैं और अदानी ग्रुप की तरफ से ये कॉन्फर्मेशन आती हुई दिख रही है कि ये कह रहे हैं कि रजिस्ट्रार और ट्रांसफर एजेंट ये कंफर्म कर रहे हैं कंपनी को कि एज ऑफ टुडे यानी कि चौदह जून ये तीनों एफ पी आई अकाउंट्स जिसकी हम बात कर रहे थे, जो तीन फंड्स हैं जिनको फ्रीज कर दिया गया था, ये तीनों एक्टिव हैं इस समय। यानी कि वो कह रहे हैं कि इन तीनों को फ्रीज नहीं किया गया है, जो खबरें चल रही हैं बाजार में और जिसकी वजह से ये शार्प रिएक्शन आते हुए दिखा है। कंपनी का कहना है कि एज ऑफ टुडे चौदह तारीख को रजिस्ट्रार से उन्हें कॉन्फर्मेशन मिली है कि ये तीनों के तीनों फंड्स फिलहाल एक्टिव हैं, इनके अकाउंट्स को फ्रीज नहीं किया गया है। तो इन एसेंस सर, जो खबर बाजार में चल रही थी उसका खंडन कंपनी कर रही है। वो कह रही है कि ये खाते फ्रीज होने की खबर बिल्कुल गलत है। अब ये अदानी ग्रुप का स्टेटमेंट आया है सर, तो अदानी ग्रुप की तरफ से ये कहना है कि इनके पास रिटर्न कॉन्फर्मेशन है कि अकाउंट्स को फ्रीज नहीं किया गया है और ये तीनों के तीनों अकाउंट्स एक्टिव हैं। और हम जानते भी हैं कि काफ़ी बड़ी शेयर होल्डिंग है इन तीनों अकाउंट्स की अदानी ग्रुप स्टॉक्स में। अगर आप देखें चार कंपनीज में करीब छह से सात परसेंट तक की इनकी हिस्सेदारी है इन तीनों फंड्स की कंबाइंड। तो डेफिनेटली कंपनी ये कह रही है कि ये खबर गलत है और इसलिए देखिए सारे के सारे स्टॉक्स रिकवर होते हुए दिख रहे हैं। अदानी एंटरप्राइजेस अब पाँच सौ के पंद्रह सौ के ऊपर आपको जाते हुए दिख रहा है, अब सिर्फ छह परसेंट नीचे है, जहां पर सुबह एक बार चौबीस परसेंट तक की इस पर गिरावट आती हुई दिखी थी। और अदानी पोर्ट्स पर भी जैसा हम कह ही रहे थे अच्छी रिकवरी आपको आती हुई दिख रही है, अब सात सौ पचहत्तर के लेवल्स पर यह काउंटर भी आते हुए दिख रहा है। तो आ, कंपनी के क्लैरिफिकेशन आ रहा है कि ये तीनों फंड्स एक्टिव हैं, इनको फ्रीज नहीं किया गया है और सारे के सारे ये स्टॉक्स अब डेज हाई पर आ रहे हैं अच्छी रिकवरी के साथ। सर
तो ये एक बड़ी खबर आती हुई दिख रही है अदानी ग्रुप के शेयरों को लेकर और इसके दम पर आप देख सकते हैं शार्प रिकवरी आती हुई दिख रही है, लगभग लगभग पूरे नुकसान की भरपाई होती हुई नजर आ रही है। अदानी एंटरप्राइजेस देखिए पंद्रह सौ तैंतीस का हाई है, दिन के हाई पॉइंट की तरफ से छह परसेंट का नुकसान अब आपको नजर आएगा। कहां एक और बीस से पच्चीस परसेंट का नुकसान था, निचले स्तरों से करीबन ढाई सौ अदानी एंटरप्राइज देख सकते हैं। और अदानी पोर्ट निचले स्तरों से करीबन करीबन सौ रुपए रिकवर होता, सोलह सत्रह परसेंट जो नीचे था अब आठ परसेंट नीचे रह गया। तो जबरदस्त रिकवरी आती हुई दिखी और रिकवरी इस दम पर आती हुई दिख रही कि फॉरेन फंड के खाते फ्रीज होने की खबर गलत है। और मैं बता दूं ये खबर हम जो आपको बता रहे हैं ये एक्सचेंजेस पर अदानी ग्रुप की तरफ से एक नोटिफिकेशन आया है, एक्सचेंज की तरफ से ये खबर आती हुई दिखी है, तो आप ये ध्यान में रखें जो खबर हम आपको बता रहे हो एकदम ऑफिशियल है और एक्सचेंजेस पर अदानी ग्रुप की तरफ से ये खबर आती हुई नजर आई है। इसके बेसिस पर हम आपको बता रहे हैं ये पूरी खबर इस वक्त आती दिख रही है। अदानी पोर्ट और एस ई जेड ने ये उनकी तरफ से ये एक सर्कुलर उन्होंने एक्सचेंजेस को भेजा है और उन्होंने एक्सचेंजेस को ये कहा है कि हम ये बताना चाहते हैं कि जो खबर आज अखबारों में छपी है कि तीन फॉरेन फंड्स अल्बुला, क्रेस्टा और ए पी एम एस, इन्होंने जो शेयर्स होल्ड किए हुए थे अदानी ग्रुप की कंपनियों के और उनके ये अकाउंट फ्रीज कर दिए गए हैं, तो उनका ये ये खबरें गलत है और मिसलीडिंग है, जानबूझकर दी गई है और ऐसे में इनकी वजह से जो नुकसान होता दिख रहा है वो अलग है, वो अपनी जगह है, लेकिन इन्वेस्टर्स को जो नुकसान हुआ है वो है और साथ ही ग्रुप को भी नुकसान हुआ है। लेकिन उन्होंने इन खबरों का खंडन किया है और साफ तौर पर यह कहा है कि फॉरेन फंड में इनके खाते फ्रीज होने की खबर बिल्कुल गलत है। तो ये इस वक्त का एक बड़ा डेवलपमेंट होता दिख रहा है अदानी ग्रुप के शेयरों को लेकर, बड़ा एक्शन होता हुआ दिख रहा है। आशीष सर, अब क्या कहेंगे इस डेवलपमेंट पे? ऑफिशियली अदानी ग्रुप की तरफ से एक्सचेंजेस को नोटिफिकेशन दिया गया है, बताएं सर, आपकी राय दें पहले और उसके बाद मैं आपकी स्ट्रेटेजी पर भी आऊंगा।
अनिल जी देखिए, मैं अभी जो अगर आपने मेरी कमेंट्री सुनी हो अदानी पे, मैंने कहा था कि एक दो दिन के अंदर जरूर कोई मैनेजमेंट से क्लैरिफिकेशन आएगा, बट ये तो अनिल जी एक दो घंटे के अंदर ही आ गया। और मैंने अनिल जी आपको एक और चीज़ बोली थी, अनलेस ये जो टेक्निकल चीज़ें हैं जिसमें नॉन कंप्लायंस कोई चीज़ हुई है उसका ये इफेक्ट ओवर ओवर इफेक्ट है, unless there is something illegal. जो हमारा मानना है कि कुछ ऐसा इलीगल जब तक आता नहीं तो मतलब कुछ ऐसा दिखता नहीं है, कोई मनी लॉन्ड्रिंग है ये वो सब, ऐसी कोई बात नहीं है। अगर नॉर्मल चीज़ है तो ये रिएक्शन जो था ओवर रिएक्शन है। और फंडामेंटली अनिल जी अगर स्ट्रांग है तो बिल्कुल लेना चाहिए। Having said that Anil ji strategy इसलिए थी कि कोई अब होता क्या अनिल जी, जब जिस वक्त ऐसी हालत होती है, मैं भेल के एग्जाम्पल तब कोई बात ही नहीं करता, हम ब्रेकआउट पे सब करेंगे, लेना है लेना है। अनिल जी यही तो टाइम है लेने का, लेकिन लेना कैसे अनिल जी? अगर स्ट्रेटजी ना हो तो मैं भी नहीं ले सकता हूँ, मैं किसी को कह नहीं सकता हूँ, क्योंकि अगर आज पंद्रह मिनट में पच्चीस रुपए नीचे या पचास रुपए ऊपर हो जाता है तो स्टॉप लॉस दोनों तरफ का हो जाए, कैसे खिदरा सकते हो किसी को। तो अनिल जी इसीलिए स्ट्रेटजी बनाई थी कि शांति से बैठे, तीस रुपए लगाएं, पैंतीस रुपए मिल जाएंगे, बारह सौ पचास का लॉट है, अपनी मतलब माइट के हिसाब से, एपेटाइट के हिसाब से जितना मर्जी आप कर सकते हैं इसके अंदर।
बिल्कुल, तो ये है आपके लिए बड़ी खबर अदानी ग्रुप के शेयरों को लेकर। और आपकी जो स्ट्रेटजी है अदानी पोर्ट पर, उस पर क्या करें अब? ऑलरेडी सात सौ पचहत्तर सात सौ अस्सी तक पहुंचा है स्टॉक।
अनिल जी बिल्कुल रहने दीजिए, जितना अभी ये यहाँ पे रुक के कंसोलिडेट दस रुपए बीस रुपए ऊपर नीचे हो जाए कोई टेंशन ही नहीं है। अनिल जी स्ट्रेटेजी का मजा ही यही है कि अगर आप मतलब मजे में क्या होता है कि अगर वो नीचे में वो रखती है तो ऊपर में भी वो म्यूटेड प्रॉफिट देती है। अभी दस बारह रुपए पर लॉट का प्रॉफिट आ रहा है अनिल जी, इसमें तीस से पैंतीस रुपए पर लॉट का प्रॉफिट आएगा, शांति से बैठे रहिए बस। कंसोलिडेट होता है तो और हर अगले दिन में, हर अगले दिन से अनिल जी प्रॉफिट बढ़ेगा, हर अगले घंटे में प्रॉफिट बढ़ेगा।
बिल्कुल, तो ये है आपके लिए, बिल्कुल, तो ये है बड़ा एक्शन होता हुआ दिख रहा है आ, पूरी तरह से। अब आप देख सकते हैं स्टॉक्स में रिवर्सल आता हुआ दिख रहा है, गजब का एक्शन होता हुआ दिख रहा है। ओह, तो ये है आपके लिए अदानी ग्रुप के शेयरों का पूरा का पूरा एक्शन। एक्शन आखिरी आधे घंटे में और बढ़ने वाला है। आइए मुलाकात करते हैं जय ठक्कर से।
कमजोर बाजार में एकदम सपोर्ट लेवल के पास पंद्रह हजार पांच सौ पचास का in the money call option आज की जय, ये बेस्ट कॉल है, सबसे बेस्ट कॉल एक इंडेक्स पे ये वाली और स्टॉक पे दूसरी जो आशु सर ने अदानी की दी, गजब की कॉल। ये वो वक्त है जब दोनों, चाहे वो Nifty हो चाहे अदानी ग्रुप के शेयरों को कोई हाथ लगाने को तैयार नहीं, और उस वक्त अगर आप इस तरह की एक बोल्ड एंड ब्यूटीफुल कॉल देते हैं, वाकई में कमाल है। हम भी यही बात कर रहे थे कि पंद्रह पाँच सौ पचहत्तर पंद्रह छह सौ पच्चीस स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रेंज है और आपने बहुत सही लेवल पर, तब पंद्रह छह सौ पैंतीस पर Nifty था, आपने खरीदारी की राय दी। हालांकि सुबह सुबह ही आपके शो में बात करते करते दो सौ आठ का टारगेट तो आ चुका था, लेकिन देखिए Nifty पंद्रह हजार आठ सौ के पार निकलता हुआ। हेड्स ऑफ, बहुत बढ़िया। बताएं अब क्या करना है?
Ji, thank you very much Anil ji and you know very good afternoon to. In fact Anil ji, आज तो in fact I am sure कि Zee Business के सारे व्यूअर्स को uh, काफ़ी मज़ा आ गया रहेगा दोनों ही बाजू ट्रेड करने का, because खुलते ही आपने बेचने की सलाह दी, वहाँ से लगभग दो सौ पॉइंट की गिरावट एंड वहाँ पे डेफिनेटली ट्रेडर्स को अच्छा प्रॉफिट हुआ और सपोर्ट रेंज आपकी और मेरी वो मैच कर गई और इसलिए मैंने वहाँ पे कॉल रिकमेंडेड दिया था, वहाँ पे भी टारगेट्स आ गया। तो I mean you know index में दोनों बाजू एकदम you know बढ़िया ट्रेड मिल गए आज ट्रेडर्स को मॉर्निंग में ही एंड अच्छा मुनाफा वहाँ पे हो गया। बट अनिल जी, अब मुझे ऐसा लग रहा है कि जो हिसाब से Nifty के साथ ही साथ बैंक Nifty में भी रिकवरी आई है, यहाँ पे कॉल ऑप्शन खरीद कर चल सकते हैं अनिल जी। सो बैंक Nifty का thirty four thousand seven hundred के स्ट्राइक का कॉल ऑप्शन खरीदना है, in the money call option है चौंतीस हज़ार सात सौ का, चार सौ सत्ताईस के आसपास अनिल जी ये मिल रहा है एंड दो सौ पचास के एक स्टॉप लॉस के साथ इसको खरीदना है। फोर ट्वेंटी फाइव पे खरीदे, four twenty seven twenty eight के आसपास खरीदिए आप, you know two hundred and fifty के स्टॉप लॉस के साथ। मुझे ऐसा लग रहा है कि बैंक Nifty में जो पूरी रिकवरी आज के ट्रेडिंग सेशन में देखने मिली वो कमाल की अनिल जी, because ये काफ़ी वीक ट्रेड कर रहा था इनफैक्ट इतने दिनों से, और उसमें इतना अगर स्ट्रॉन्ग मूव आता है और चौंतीस सात सौ का लेवल जहाँ पे अच्छा खासा एक हमें you know open interest देखने मिल रहा था ड्यूरिंग the day, अगर वो लेवल्स निकालता है और उसके ऊपर कंफर्टेबली ट्रेड करता है, I think यहाँ से बैंक Nifty हमें लगभग फिर से पैंतीस हज़ार तीन सौ चार सौ तक के लेवल्स दिखा सकता है। तो ये कॉल ऑप्शन जो you know four hundred twenty seven twenty eight के आसपास वाला था, वो ऊपर में हमें you know Anil ji इसका फर्स्ट टारगेट बनेगा फाइव नाइन्टी फाइव का, सेकंड टारगेट बनेगा सिक्स सेवेंटी का। ये लेवल्स हमें ज़रूर देखने मिल सकते हैं। और अभी तो काफ़ी दिन बाकी है, वीकली एक्सपायरी match you know second day ही है, सो मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पे मोमेंटम बिल्डअप हो सकता है। और इंपॉर्टेंटली ये भी है अनिल जी कि काफ़ी ऐसे प्राइवेट सेक्टर बैंक्स है जिस जो काफ़ी अच्छा कंट्रीब्यूट करते हैं बैंक Nifty को, वो भी काफ़ी you know oversold हो चुके थे और वहाँ पे मुझे शॉर्ट कवरिंग के इंडिकेशन दिख रहे हैं, like you know that of I C I C I bank and H D F C bank. So I think ये दोनों बैंक में जो शॉर्ट कवरिंग हमें देखने मिलेगी और साथ ही साथ अगर दूसरे बैंक्स में भी आती है, there after हमें बैंक Nifty में बैंक Nifty में अच्छी खासी शॉर्ट कवरिंग पैंतीस तीन सौ चार सौ के लेवल तक देखने मिल सकती है।
बिल्कुल, तो बैंक सब एक्शन में आ रहे हैं। सुबह जय ने आपको खरीदारी कर रही थी Nifty के कॉल ऑप्शन की, अब बैंक Nifty का कॉल ऑप्शन खरीदना है और मार्केट भी बढ़िया तेजी के मूड में आते हुए दिख रहे हैं। पॉजिटिव टेरिटरी में है Nifty और बैंक Nifty भी निचले स्तरों से अच्छी रिकवरी आपको दिखा चुका है। इस बीच फंड्स की तरफ से किस तरह का एक्शन रहा है पिछले महीने, आइए इस पर एक बार नजर डालते हैं। वरुण हमारे साथ जुड़ रहे हैं। वरुण, बताएं म्यूचुअल फंड्स ने मई के महीने में क्या खरीदा और बेचा है?
देखिए, मैं करीब पाँच या छः ऐसे म्यूचुअल फंड है जिनका डेटा खंगाल के देख रहा था, जिसमें एच डी एफ सी था, मेरा एसेट मैनेजमेंट था, आई सी आई सी आई प्रू, एस बी आई, ऐसे तमाम फंड्स हैं जिनका डेटा करीब पाँच छः फंड्स हैं जिनका डेटा मैंने खंगाल के देखा और ये जानने की कोशिश की कि कौन से स्टॉक्स थे जो उन्होंने खरीदे हैं और कहाँ बिकवाली की है। तो सबसे पहला नाम जो सामने आया वो था H D F C limited और H D F C bank. यहाँ पे Mirae asset, H D F C mutual fund और आई सी आई सी आई प्रू, इन्होंने नई खरीदारी की है इन एसेट्स में, यानी कि H D F C bank और एच डी एफ सी ये जो है सबसे फेवरेट बन के निकला है। दूसरा था क्यूमिन्स इंडिया, यहाँ पे आई सी आई सी आई प्रू और H D F C mutual fund ने नई खरीदारी की है स्टॉक में और S B I mutual fund ने स्टॉक में अपना वेटेज जो है उसको बढ़ाया है। तीसरा स्टॉक था, इनफैक्ट ऑटो इंडस्ट्री को अगर आप देखेंगे तो काफी सारे ऑटो स्टॉक्स थे जो काफी सारे फंड्स ने खरीदे हैं। बजाज ऑटो, यहाँ पे एच डी एफ सी और फ्रैंकलिन म्यूचुअल फंड ने नई खरीदारी की है। इसके अलावा अशोक लेलैंड में मिराई एसेट और आई सी आई सी आई प्रू ने अपना वेटेज जो है वो बढ़ाया है। टेक्नोलॉजिकल स्टॉक अगला स्पेस ये था जहाँ पे फंड्स का फोकस था और इसमें एच सी एल टेक को मिराई एसेट ने इसमें नई खरीदारी की है और आई सी आई सी आई प्रू ने इसमें अपना वेट बढ़ाया है और टेक महिंद्रा में एच डी एफ सी और आई सी आई सी आई प्रू ने अपना वेटेज बढ़ाया है। लेकिन दो स्टॉक्स ऐसे निकल के आए जहां पे शायद जो म्यूचुअल फंड थे वो काफी हद तक बेरिश नजर आए। सबसे पहले तो रिलायंस इंडस्ट्रीज, यहाँ पे मिराई, एस बी आई और एच डी एफ सी तीनों ने इसको अपने जो पोर्टफोलियो है उससे निकाला है, तीनों ने बाहर कर दिया है स्टॉक को। और I T C ये वो अगला स्टॉक था जिसमें एच डी एफ सी और आई सी आई सी आई प्रू ये दो फंड्स थे जिन्होंने स्टॉक में अपना वेटेज जो है वो घटाया है। तो काफी हद तक technology stocks, auto stocks, H D F C और H D F C bank और क्यूमिन्स ये फेवरेट्स बने हुए थे। रिलायंस और I T C दो ऐसे स्टॉक थे जिनमें कहीं ना कहीं जो म्यूचुअल फंड थे वो दूर रह रहे हैं।
ओके, तो थोड़ी फंड्स की सेलिंग हुई है रिलायंस I T C में, बट उसके बाद आप एक्शन लौटते हुए देख रहे हैं। बट कुछ बाजार के फेवरेट्स हैं जहां पर फंड्स का एक्शन ऑलरेडी बना हुआ है, तो नजर रखिए अच्छे मोमेंटम में रहें ये स्टॉक्स और लगातार यहाँ पर हमने खरीदारी भी देखी है। बल्कि बजाज ऑटो, अशोक लेलैंड ये कुछ ऐसे काउंटर्स हैं जहाँ पर लगातार हमारे एक्सपर्ट्स की तरफ से भी आपको खरीदारी आती हुई दिखी है। किरण जी, बजाज ऑटो आप काफ़ी समय से इस पर पॉजिटिव रहे हैं, फंड्स ने भी मई के महीने में खरीदारी करी है। अब बजाज ऑटो पर क्या राय बन रही है? ये जो ये जो एक दो दिनों का कंसोलिडेशन चल रहा है, क्या ये वापस एंट्री का मौका है सर?
बिल्कुल एक एंट्री का मौका रहेगा, थोड़ा सा और थोड़ा सा नीचे आ जाना चाहिए तो और बेहतरीन होगा। मुझे लगता है कि एक बहुत अच्छा बेस फोर्टी वन हंड्रेड के आसपास देखने को मिल जाना चाहिए और इधर से वापस एक बार यू टर्न लेना चाहिए। अगर एक्सट्रीम लॉन्ग टर्म चार्ट देखते हैं तो लगभग तैंतालीस सौ के आसपास एक बड़ा रेजिस्टेंस है, उधर से ही हम थोड़े से रिट्रेस होते नजर आ रहे हैं। तो मुझे नहीं लगता इकतालीस सौ के नीचे हम ट्रेड करते नजर आएंगे। तो करंट लेवल से और पचास रुपए नीचे एक्यूमुलेशन जोन रहेगा और एक बार तैंतालीस सौ निकल जाए तो एक नए दायरे में ट्रेड, ये स्टॉक ट्रेड करता नजर आ जाना चाहिए।
ओके, तो नए दायरे में आपको आते हुए दिख सकता है अगर तैंतालीस सौ के करीब आपको काउंटर आते हुए दिखे। फिलहाल इकतालीस सौ पचास के आसपास आपको ट्रेड होते हुए दिख रहा है जहां तक सवाल है बजाज ऑटो का, पर मोमेंटम अच्छा है इस काउंटर पर आपके लिए। कुछ और स्टॉक्स जहां पर आपको अच्छा मोमेंटम बनते हुए दिख रहा है, एल्केम लैब्स, ये भी एक काउंटर है जहां पर अच्छी तेजी का माहौल बना हुआ है। कुणाल जी, एल्केम लैब्स पर कोई राय सर?
देखिए, जिस तरह का चार्ट है दीपांशु, ये स्टॉक लगातार आउट परफॉर्म कर रहा है और आज एक फ्रेश मोमेंटम बनता हुआ दिख रहा है। स्टॉक ने अभी अभी बत्तीस सौ के लेवल्स को पार किया है, तो मुझे लगता है स्ट्रक्चर ठीक ठाक है। जिनके पास पोजीशन है बने रहें। नई खरीदारी के लिए एक चौंतीस सौ तैंतीस सौ का लेवल है जो पार हो जाए तब नई खरीदारी करें। इन स्तरों पर जिनके पास पोजीशन है होल्ड करने के लिए।
ओके, तो ये है राय आपके लिए एल्केम पर इस समय। और इस बीच आपका एक फेवरेट स्टॉक जिस पर आपसे कई काफ़ी बार चर्चा हुई है कुणाल जी, सुमिटोमो केमिकल, इस पर एक अच्छी मूव आ रही है, आठ परसेंट ऊपर ये काउंटर आपको आते हुए दिखा है। और I think कुछ समय पहले वागले साहब ने भी सुमिटोमो पर अपनी राय दी थी, नतीजे आएंगे कमाई कराएंगे मैं, तो हमने मई के महीने में हाईलाइट किया भी था कि अच्छे नतीजे आएंगे कंपनी के। वागले साहब, सुमिटोमो पर नजर डालिए, इतनी बड़ी मूव आई है, कोई ट्रेड दिख रहा है सर अब?
ती लावलेली।
एडिशनली।
वागले साहब के साथ दोबारा हम संपर्क करेंगे उस तब तक कुणाल जी आप ही एक बार राय दीजिए सुमिटोमो केमिकल, क्योंकि अब चार सौ के करीब काउंटर आते हुए दिख रहा है।
देखिए, सुपर चार्ट है दीपांशु, ऐसा चार्ट आपको पूरे बाजार में नहीं मिलेगा। जबरदस्त ब्रेकआउट आया था कुछ सत्र पहले, दो तीन दिनों का कंसोलिडेशन और आज वापस रफ्तार पकड़ रहा है। सबसे पहले मेरा डिस्क्लेमर है कि मेरा निजी निवेश है, शानदार कंपनी है और होल्ड करके चलना चाहिए। मुझे लगता है फ्रेश परचेज भी गिरावट में करनी चाहिए और यहाँ पर मुझे लगता है कि आपको साढ़े चार सौ पौने पाँच सौ के लेवल्स आते हुए दिखाई देंगे। हर डिप में बाय करने की मेरी राय।
राय है सुमिटोमो केमिकल पर एक जबरदस्त मूव आपको आती हुई दिख रही है, चार सौ के पार जाने की तैयारी में दिख रहा है काउंटर पर। एक स्टॉक जिस पर अच्छा मोमेंटम बन रहा था बाजार का और फिर थोड़े ब्रेक लगते हुए दिखे हैं, लुपिन। यूएसएफडीए ने कुछ एक्शन लिया है कंपनी के खिलाफ, आइए जानते हैं क्या है ये डिटेल्स और इसका क्या इंपैक्ट हो सकता है कंपनी की परफॉर्मेंस पर। देवांशी हमारे साथ तैयार हैं। देवांशी बताइए क्या है latest update लुपिन और यूएसएफडीए को लेकर?
बिल्कुल, आप देखिए वीकेंड पर ये खबर आते हुए देखिए कि लुपिन का जो यू एस का प्लांट है, यानी कि जो न्यू जर्सी का प्लांट है सोमरसेट, वहाँ पे कंपनी को यू एस एफ डी ए से एक वार्निंग लेटर जारी हो गया है और इसी के चलते आज आपको गिरावट देखने मिल रही है। लेकिन मैं आपको ये भी बता दूं कि हमने देखा था कि एक साल पहले कंपनी को ऑलरेडी जो ओ ए आई है वो जारी हो चुका था, यानी कि कई ऐसी दिक्कतें थी प्लांट में और इसके चलते हमने देखा था कि ऑलरेडी इस प्लांट से जो ज़्यादातर एक्सपोर्ट्स है वो बंद कर दिए गए थे। इस प्लांट से ज़्यादातर जो मैन्युफैक्चरिंग है वो भी यहाँ से शिफ्ट कर दिया गया था और तेरह जो ऑब्जर्वेशंस है वो जारी कर दिए थे पिछले साल और इसी के चलते अब माना जा रहा है कि बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट आता हुआ नहीं दिखेगा। हाँ, हालांकि आप देखिए इस बार जो जो वार्निंग लेटर आता हुआ दिखा है वहाँ पे एक बड़ी दिक्कत आती हुई दिख रही है कि जितने भी नए प्रोडक्ट्स कंपनी इस प्लांट से लॉन्च करने वाली थी वहाँ पे फर्दर डिलेज होते हुए दिखेंगे। लेकिन मैं आपको बता दूं कि कुल आय में पाँच परसेंट से भी कम का जो हिस्सा है वो इस प्लांट से बाहर जाता है या मैन्युफैक्चर होता है, तो इसके चलते हम देखेंगे कि ज़्यादा रेवेन्यू पर इम्पैक्ट आता हुआ नहीं दिखेगा, लेकिन जो डिलेज आते हुए दिखेंगे वो एक सेंटिमेंटल नेगेटिव है और इसी के चलते आपने देखा कि लुपिन पर आज लाल निशान के साथ कामकाज होता हुआ दिख रहा था।
तो लुपिन पर थोड़ा इस खबर का इम्पैक्ट आया है, हालांकि निचले स्तरों से ये काउंटर रिकवर भी हुआ है, वापस बारह सौ के करीब आ रहा है। सचिन जी क्या राय देते हैं लुपिन के काउंटर पर? और आज सुस्ती के बाद थोड़ी रिकवरी भी आई, फिलहाल बारह सौ के करीब लुपिन पर क्या राय है?
दीपांशु, काफ़ी दिनों के बाद इसने एक रेंज ब्रेक की है, लगभग अराउंड बारह सौ बीस से बारह सौ साठ इस पर्टिकुलर रेंज में काफ़ी अच्छी तरह उसने होल्ड किया था अपने आप को। बट uh, मुझे लग रहा है एक रिएक्शन स्विंग है आज, मुझे लग रहा है फॉलो थ्रू एक्शन काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। uh, जिस तरीके से इसने एक you know recovery दी है ग्यारह सौ अस्सी के लेवल से, तो मुझे लग रहा है कल के सत्र में अगर वापस बारह सौ बारह सौ बीस के आसपास के स्विंग्स आते हैं तो ये पर्टिकुलर रेंज वापस एस्टैब्लिश होनी चाहिए। सो इमीडिएट बेसिस पे तो uh, सलाह नहीं होगी कोई फ्रेश डिप्लॉयमेंट करने के लिए। मुझे लग रहा है कि एक रेंज के बाहर ही ट्रेड इनिशिएट करना चाहिए। ऑन the higher side जो रेजिस्टेंस नजर आ रहा है वो लगभग अराउंड बारह सौ बीस के आसपास का है एंड जो सपोर्ट है लगभग ग्यारह सौ सत्तर ग्यारह सौ अस्सी के आसपास है। तो इस पर्टिकुलर रेंज को अभी वापस ब्रेक होने दीजिए, उसके बाद मुझे लग रहा है काफ़ी अच्छा फॉलो थ्रू मोमेंटम मिल सकता है on on either either side. So breakout के बाद uh, या ब्रेकडाउन के बाद ही फ्रेश ट्रेड्स इनिशिएट करने चाहिए।
ओके, तो एक रेंज से बाहर निकलकर थोड़ा अगर स्टेबलाइज हो तभी आप यहाँ पर ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। लुपिन नेगेटिव खबरें थी, तीन परसेंट नीचे है, बट निचले स्तरों से रिकवरी भी हुई है काउंटर पर। आ, पर आइए कुछ ही मिनट बाकी हैं बाजार बंद होने के लिए, पहले जान लेते हैं बैन से बेनिफिट, वायदा कारोबार के बैन लिस्ट में क्या बदलाव हो सकते हैं।
आशीष हमारे साथ तैयार हैं। आशीष बताइए, कोई स्टॉक्स हैं जो बैन लिस्ट से बाहर आ सकते हैं?
दीपांशु, बाहर तो कोई भी स्टॉक नहीं आ रहा। पांचों के पांच स्टॉक अगर आप देखें तो इनकी मार्केट वाइड पोजीशन लिमिट जो है किसी की भी अस्सी परसेंट से नीचे नहीं है। सबसे कम जो है बी एच ई एल की है तिरासी परसेंट के आसपास, तो इस स्टॉक की भी संभावना बहुत कम है कि बैन से बाहर आएगा, लेकिन फ्रेश एंट्री हो सकती है पी एन बी की। यहाँ पर मार्केट वाइड पोजीशन लिमिट अगर आप देखें तो बढ़कर एक सौ सात परसेंट हो गई है, तो पक्का हो गया कि स्टॉक बैन में आएगा। इसके अलावा सेल पर भी नजर रखिए, बॉर्डर लाइन पर है, साढ़े पचानवे परसेंट चल रही है अभी फिलहाल। मार्केट वाइड पोजीशन लिमिट पचानवे परसेंट के मार्क को क्रॉस कर दिया है, तो थोड़ी संभावना यहाँ पर बन रही है कि सेल बैन में आएगा। पी एन बी का पक्का है, बाकी कोई स्टॉक जो है बैन से बाहर नहीं आ रहा।
ओके, तो बैन से बाहर कोई नहीं आ रहा। पी एन बी डेफिनेटली आ सकता है बैन लिस्ट में और सेल बॉर्डर पर है, शायद सेल भी आपको आते हुए दिखे। बट जबरदस्त एक्शन रहा है इन दोनों स्टॉक्स में आज और स्पेशली पी एन बी जो फिलहाल अच्छी तेजी में है। आइए जानते हैं अब अनिल जी से आज की final market strategy. Anil ji, market strategy भी बता दीजिए सर, और एक बार पी एन बी पे भी अपडेट दे दीजिए, अगर ये बैन लिस्ट में आ सकता है तो फिर क्या करना चाहिए। वैसे अगर आप ग्लोबल मार्केट्स की बात करें, डाउ फ्यूचर्स पॉजिटिव मोमेंटम में है सर, नैस्डैक फ्यूचर्स अच्छी तेजी दिखा रहा है, यू के के बाजार आधा परसेंट ऊपर है। और इंटरेस्टिंग बात आज सर यू के के बाजार की यह है कि फरवरी दो हज़ार बीस के बाद वापस इन लेवल्स पर आ चुके हैं यू के के बाजार, यानी कि महामारी में जितना भी इंपैक्ट आया था पूरा रिकवर करके वापस फरवरी ट्वेंटी ट्वेंटी के लेवल्स पर यू के आ गया है। अगले हफ्ते से यू के की पूरी रीओपनिंग की संभावना है इक्कीस जून से, तो उससे पहले यहां पर भी पॉजिटिव सेंटिमेंट है। पर बताएं सर, हम क्या करके जाएं?
दीप, तेजी की पोजीशन बरकरार रखनी चाहिए, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। ग्लोबल मार्केट स्टेबल से थोड़े पॉजिटिव साइड पर है। भारतीय बाजारों में Nifty में शानदार रिकवरी हुई है। एक अच्छे करेक्शन की जो जरूरत थी पंद्रह हज़ार छह सौ तक वो हो गया। दो सौ पॉइंट का करेक्शन भी आपको मिल गया, दो सौ पॉइंट की रिकवरी भी हो गई है। देखिए दूसरा मौका है जब करेक्शन सिर्फ इंट्राडे हुआ है दीप, दूसरा मौका है। आप देख सकते हैं कि करेक्शन आजकल लंबा टिकता नहीं, पहले डेढ़ दिन का करेक्शन होता था, अब डेढ़ दिन का छोड़िए आधे दिन का करेक्शन खाली रह गया। तो करेक्शन होकर अब बाजार वापस ऊपर की तरफ जाने को तैयार होते हुए दिख रहे हैं। तो ऐसे में तेजी की पोजीशन बरकरार रखें। जिन लोगों को सेफ्टी चाहिए या तो पंद्रह हज़ार छह सौ का पुट ऑप्शन खरीद लें या सोलह हज़ार का कॉल ऑप्शन बेच लें। अपनी अपनी श्रद्धा के हिसाब से ज़्यादा प्रीमियम देनी है सोलह हज़ार का कॉल ऑप्शन बेच दीजिए, कम प्रीमियम में काम चलाना है पंद्रह हज़ार छह सौ का पोजीशन पुट ऑप्शन खरीद लें। और बिल्कुल थोड़ा बहुत रिस्क ले सकते हैं तो दोनों ही ना करें, सिर्फ फ्यूचर्स आपकी जो पोजीशन है बने रहे, या पंद्रह हज़ार आठ सौ का कॉल ऑप्शन खरीद लें। तेजी की पोजीशन में Nifty में बने रहना चाहिए। अब आइए बैंक Nifty. बैंक Nifty अभी भी पैंतीस हज़ार के आसपास बंद हो रहा है, जैसे थोड़ा सा नीचे हो रहा है। तो बैंक Nifty में मैं एक दिन और इंतजार करूंगा खरीदारी करने के लिए। पैंतीस हज़ार के ऊपर बंद होने पर ही कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। तो बैंक Nifty में नोटा है, Nifty में लॉन्ग साइड पर पोजीशन बनाने की राय है, बने रहे। हाँ अच्छा, दूसरा आपने पी एन बी का पूछा, करेक्ट। तो पी एन बी के बैन में जाने की तैयारी में, जाहिर सी बात है बैन में जाने के बाद थोड़ा सुस्ती आ जाती है। तो अगर बैन के हिसाब से अगर आपका बहुत पोजिशनल व्यू है तो ठीक है, अदरवाइज आप एग्जिट कर जाएं, क्योंकि अगर बैन में जाने के बाद वो सुस्त हो जाता है। आजकल तो वो ट्रेड बिल्कुल ही इंट्राडे में भी कम हो जाते हैं, कर जाते हैं, तो फिर एक बार आप छोड़ भी सकते हैं, जाने दें। अगर आपकी पोजीशन है तो खाली कर लें, वापस बाद में देखेंगे। बैन में अगर जा रहा है तो फिर बैन में जाने के बाद वो मज़ा नहीं है, ट्रेडिंग एक्टिविटी कम हो जाती है, सिर्फ आप अपनी पोजीशन काट सकते हैं। इंट्राडे में भले ही आप थोड़ा बहुत ट्रेड कर लें, रोल ओवर आप कर नहीं सकते हैं। तो मेरा ये समझना है कि एक बार आप बैन में जा रहा है तो फिर पी एन बी में से निकल जाएं, बाद में देखेंगे। ठीक, सिंपल ये है जी।
क्लियर है सर। तो पी एन बी पर आप मुनाफा बुक कर लीजिए क्योंकि शायद बैन लिस्ट में वापस जा सकता है, आप फिर थोड़ा कंसोलिडेट होगा स्टॉक पर। इसके अलावा मार्केट पर व्यू पॉजिटिव है, हेज के साथ अपनी लॉन्ग पोजीशंस होल्ड कर सकते हैं। इस बीच ग्रीन प्लाई के नतीजे आ रहे हैं, बाईस करोड़ के घाटे के सामने आप उनतीस करोड़ का मुनाफा देख रहे हैं कंपनी की तरफ से, तो अच्छे नतीजे आपको आते हुए दिख रहे हैं। जहां तक ग्रीन प्लाई का सवाल है, आय में भी तीन सौ पैंतालीस करोड़ से आपको तीन सौ सत्तर करोड़ की बढ़त देखी है, तो आय में उतनी खास बढ़त नहीं है, बट डेफिनेटली घाटे से मुनाफे में आती हुई दिखी है कंपनी। देखते हैं कुछ एडजस्टमेंट्स तो नहीं हुए हैं या फिर बेस क्वार्टर में कुछ एडजस्टमेंट था जिसकी वजह से मुनाफे का फिगर इतना खराब था, क्योंकि आय में ठीक ठाक बढ़त है, कोई ऐसी शानदार बढ़त नहीं रही है। आइए चलते हैं जय ठक्कर के पास। बिगुल, जय का जैकपॉट बताएं जय।
दीपांशु, खरीदना है H D F C bank का चौदह सौ अस्सी के स्ट्राइक का call option, at the money strike का कॉल ऑप्शन है, छब्बीस रुपये पचास पैसे के आसपास मिल रहा है, इसको खरीदना है। बीस रुपये पचास पैसे का आप स्टॉप लॉस रखें, छः रुपये का या छः पॉइंट का एक स्टॉप लॉस रहेगा। फर्स्ट टारगेट इसका बनेगा तैंतीस रुपये का, दूसरा टारगेट बनेगा अड़तीस रुपये का। आई सी आई सी आई बैंक दोपहर को मैंने दिया था कॉल ऑप्शन दीप, उसमें एक शानदार रिकवरी हमें देखने मिल रही है आज और in fact highest point of the day पे you know close हो रहा है। ऑलमोस्ट एक dragon fly doji kind of candlestick pattern वहाँ पे फॉर्म हो रही है, जो काफ़ी एक बुलिश रिवर्सल पैटर्न है। सो प्राइवेट सेक्टर बैंक्स में आई सी आई सी आई तो अच्छे कर ही रहा है, अब मुझे ऐसा लग रहा है कि H D F C bank में भी ये रिकवरी हमें शॉर्ट कवरिंग और देखने मिलेगी एंड मुझे ऐसा लग रहा है कि लगभग पंद्रह सौ के ऊपर ये you know stock immediately जाना चाहिए। यहाँ से एक्सिस बैंक में भी देखने मिल रही है, केवल एक कोटक बैंक में मोमेंटम नहीं है, but then H D F C bank में उम्मीद है यहाँ से अच्छी मूव देखने मिलेगी। दीप सो फोर्टीन एटी के स्ट्राइक का कॉल ऑप्शन खरीद के चल सकते हैं।
ओके, तो H D F C bank का जय ने अभी थोड़ी देर पहले बैंक Nifty पर आपको खरीदारी की राय दी थी और उसमें फिर सबसे दिग्गज बैंक के बारे में जय की खरीदारी की राय आ रही है। H D F C bank चौदह सौ अस्सी का कॉल आप खरीद कर जा सकते हैं इस समय। बैंक Nifty भी सौ पॉइंट से कम की गिरावट के साथ ही बंद होने के लिए तैयार है। जो सुबह हम देख रहे थे कि ऑलमोस्ट छह सौ पॉइंट से ज़्यादा की आपने गिरावट देखी थी, वहां से एक अच्छी रिकवरी आपको आती हुई दिखी है। आ, कुछ फाइनल कॉल्स ले लेते हैं हमारे एक्सपर्ट से इससे पहले कि बाजार क्लोजिंग की तरफ जाए। अमर राजा बैटरीज, यहां पर भी एक अच्छी मूव रही है। सचिन जी, कोई कॉल अमर राजा के मूवमेंट पर?
काफ़ी स्टेबल प्राइस एक्शन है। इनफैक्ट जिस तरीके से स्ट्रक्चर है मुझे लग रहा है थोड़ा सा फॉलो थ्रू मोमेंटम नज़र आ सकता है कल के सत्र में। लगभग सेवन नाइन्टी के प्राइस एक्सपेक्टेशन होगी कल के लिए एंड स्टॉप लॉस आपको लगाना चाहिए अराउंड सेवन सिक्सटी फाइव पे।
ओके, तो यह है आपके लिए अमर राजा पर राय। आ, किरण जी, आ, कुछ व्यू ओ एन जी सी पर, जिस तरह से एक्शन में रहा है, आज भी अपनी गेंस होल्ड करते हुए दिख रहा है, कच्चे तेल के दामों में लगातार बढ़त है, ओ एन जी सी का मोमेंटम बरकरार है सर?
बिल्कुल, बहुत अच्छा चार्ट पैटर्न है, बिल्कुल होल्ड करके चलना चाहिए। थोड़ा सा वक्त लेगा क्योंकि एक इंपॉर्टेंट एक सौ पच्चीस, एक सौ छब्बीस एक इंपॉर्टेंट बैरियर है, ये एक बार निकल जाए तो इसमें काफी अच्छी मोमेंटम देखने को मिलेगी। नीचे में एक सौ बीस का बहुत ही बड़ा सपोर्ट है, मुझे नहीं लगता कि एक सौ बीस के नीचे ये स्टॉक जाएगा, तो एक सौ उन्नीस का आपका स्टॉप लॉस रहेगा। डिलीवरी में अभी भी ऐड करने की सलाह होगी और मुझे लगता है कि अगले हफ्ते तक आपको ये एक सौ पैंतीस के आसपास के लेवल्स देखने को मिल जाने चाहिए।
ओके, तो ये है आपके लिए राय जहां तक ओ एन जी सी का सवाल है। टॉरेंट फार्मा, सुमित जी, जाने से पहले टॉरेंट फार्मा पर कोई व्यू?
टॉरेंट फार्मा के अंदर पोजीशंस होल्ड कर सकते हैं। स्टॉक के अंदर एक बढ़िया अच्छा खासा ब्रेकआउट है। फ्रेश बाइंग थोड़ा सा कोई डिप आता है तो करना है, बट एग्जिस्टिंग पोजीशंस बिल्कुल होल्ड कर सकते हैं। तीन हज़ार का लेवल जैसे ही टूटेगा तो स्टॉक के अंदर तीन हज़ार पचास से इकतीस सौ रुपए तक के लेवल इसी हफ्ते में देखने को मिल सकते हैं। तो एग्जिस्टिंग पोजीशंस होल्ड करके चलने का सलाह रहेगा।
बिल्कुल, और इनफैक्ट वागले साहब मेरे ध्यान से निकल गया, आज सुबह आपने टॉरेंट फार्मा पर राय दी थी, तीन हज़ार का टारगेट था, टू नाइन नाइन वन का हाई है, फिलहाल टू नाइन सिक्स एट पर क्लोज हो रहा है। किसी ने पोजीशन ली हो वागले साहब तो क्या करें, कैरी फॉरवर्ड करनी चाहिए?
दीपांशु, पैटर्न बहुत ही अच्छा है, मुझे लगता है ये तीन हजार पचास तक एक से दो दिनों में जा सकता है, तो बिल्कुल कैरी फॉरवर्ड किया जा सकता है।
ओके, तो डेफिनेटली होल्ड करें। टॉरेंट फार्मा पर भी आपको बढ़िया मोमेंटम दिख रहा है, वापस टू नाइन एट जीरो के लेवल्स पर इस समय आते हुए। क्लोजिंग की तरफ चलते हैं और बाजार में जिस तरह की शुरुआत हुई थी, मॉर्निंग में गिरावट आ रही थी, पहले आधे घंटे की जो कुछ पैनिक सेलिंग भी हुई थी, वहां से आप जबरदस्त रिकवरी लेकर एक बार फिर से नए रिकॉर्ड क्लोजिंग की तरफ मूव करते हुए दिख रहे हैं, तो ये एक अच्छा संकेत है। पंद्रह आठ सौ के ऊपर बाजार बंद होने के लिए तैयार है। Nifty बैंक यहां पर भी अच्छी रिकवरी रही है, सिर्फ सौ पॉइंट्स नीचे बंद हो रहा है। Sensex भी वापस पॉजिटिव टेरिटरी में क्लोज करने के लिए तैयार है। रिलायंस इंडस्ट्रीज सबसे बड़ा सहारा आज बाजार को इसी ने दिया है, डेढ़ परसेंट की तेजी के साथ बाईस सौ पच्चीस के करीब। इसके अलावा इन्फोसिस पर रही है खरीदारी, यहां से भी बाजार को सपोर्ट मिलते हुए दिखा है। बाकी I T stocks भी पॉजिटिव टेरिटरी में ही आपको दिखे हैं। टाटा मोटर्स टॉप गेनर आज का डेढ़ परसेंट की खरीदारी के साथ, विप्रो नए हाई पर डेढ़ परसेंट ऊपर, Divi's lab, Bajaj finance, power grid, IndusInd bank, Britannia, Shree cement, Cipla, L and T और टाटा स्टील कुछ और गेनर्स आपके लिए। अदानी पोर्ट्स टॉप लूजर है Nifty का और Nifty स्टॉक में आप नौ परसेंट की गिरावट देख रहे हैं, बट सुबह यहां पर आपने और बड़ी गिरावट देखी थी, बीस परसेंट नीचे तक ये काउंटर आते हुए दिखा था, तो वहां से अगर आप देखें तो डेफिनेटली अच्छी रिकवरी रही है। कोल इंडिया आज नतीजों से पहले दो परसेंट कमजोर। Kotak bank, H D F C limited यहां से सुस्ती आती हुई, H D F C bank recovery दिखाता हुआ पर आधे परसेंट नीचे क्लोज हो रहा है।
वायदा कारोबार के और काउंटर्स की बात करें तो ऑफकोर्स अदानी एंटरप्राइजेस आज का टॉप लूजर रहा है, पर इस पर आपने ऑलमोस्ट चौबीस परसेंट की गिरावट देखी थी, वहां से देखें तो सिर्फ अब छह परसेंट नीचे बंद हो रहा है। बी एच ई एल नतीजों के बाद शार्प रिएक्शन आते हुए दिखा, साढ़े ग्यारह परसेंट नीचे ये काउंटर बंद हो रहा है। डी एल एफ नतीजे तो ठीक ठाक थे पर साढ़े तीन परसेंट की गिरावट, और सन टी वी यहां पर भी नतीजों के दम पर रिएक्शन रहा, और साथ ही लुपिन जो इनके यू एस के प्लांट पे कुछ कंसर्न्स आए हैं वहां से गिरावट। तो खबरों के दम पर इन सभी स्टॉक्स ने आपको नेगेटिव रिएक्शन दिया है। इसके अलावा Tata power, R E C, Aurobindo pharma, Cadila और अशोक लेलैंड कुछ और सुस्त काउंटर्स रहे। उसके सामने टॉरेंट फार्मा अच्छी खरीदारी, इंडिया बुल्स हाउसिंग बढ़िया action, Godrej consumer, Muthoot finance, I C I C I Pru, A U small finance bank, O N G C, Chola investment, SAIL, P N B, इन सभी स्टॉक्स पर आपने बढ़िया एक्शन बनते हुए देखा है। नोवाटिस फ्राइडे को लगा बीस परसेंट का सर्किट, आज भी अच्छी तेजी के साथ बंद हो रहा है। ई क्लर्क सर्विसेज जब से हमने आपके लिए हाईलाइट किया था, जबरदस्त तेजी में काउंटर अठारह सौ के लेवल्स पर आते हुए दिखा। एफ डी सी यहां पर तेरह परसेंट की खरीदारी, सुमिटोमो केमिकल्स यहां पर भी अच्छा एक्शन, और आई सी आई सी आई सिक्योरिटीज ये भी जबरदस्त तेजी में बना हुआ है। तो Anil ji, eventually Adani group stocks और कुछ और काउंटर्स जहां पर खबरों का रिएक्शन था वो नेगेटिव रहे, बट बाजार की स्ट्रेंथ, बाजार का मोमेंटम बरकरार, और प्रोविजनल बेसिस पर तो एटलीस्ट एक बार लग रहा है कि एक नया रिकॉर्ड क्लोज Nifty पर दिख रहा है। सर
बिल्कुल नए रिकॉर्ड क्लोजिंग के क्लोजिंग ही होती हुई दिख रही है और दीप जिस तरह से आखिरी आधे घंटे में रहा है, संभावना पूरी की रिकॉर्ड क्लोजिंग ही मानी जाएगी। पंद्रह हज़ार सात सौ निन्यानवे की जो शुक्रवार की क्लोजिंग थी उसके ऊपर हरे निशान में ही बंद होंगे, चिंता न करें। तो रिकॉर्ड क्लोजिंग बनी है, लेकिन हाँ पंद्रह हज़ार आठ सौ पचास का जो शॉर्ट साइड पर हमने स्टॉप लॉस दिया था वो लेवल भी पार नहीं किया Nifty ने। तो आपको दोनों तरफ के मौके मिले। तो आज के सेशन में बहुत ही बढ़िया इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल से खरीदारी करनी है, डरना नहीं है, ऊपर नीचे बाजार होगा, अपने लेवल से ट्रेड करें और वो मौके आज सुबह आपको जरूर मिले होंगे, शॉर्ट साइड पर भी और लॉन्ग साइड पर भी। तो यही है मार्केट अब अगले कुछ दिनों के लिए, जहां आपको भरपूर उतार चढ़ाव देखने को मिलेगा और अब आपके कन्विक्शन और लेवल के हिसाब से आपको ट्रेड करके पैसे बनाने होंगे। तो एक ऐतिहासिक क्लोजिंग आज फिर से आपके लिए आती हुई दिख रही है। दीप मेरे ख्याल से आ गई है फाइनल क्लोजिंग दस पॉइंट, फिर भी चलिए ठीक है, आधा मिनट और देख लेते कौन सी जल्दी हड़बड़ी क्या है, देख के डिसाइड करेंगे कि फाइनली और नई क्लोजिंग आते हैं, जो क्लोजिंग आ रही है क्या वो क्लोजिंग एकदम लाइफ टाइम हाई है या क्या कुछ है। आइए बढ़ते हैं आगे और जब तक ये क्लोजिंग आए तब तक हम एक काम करेंगे। अच्छा sensex का भी तो होगा ना, sensex का भी तो हमें देखना होगा कि वहां पर क्या सीन है लाइफ टाइम हाई के लिहाज से। Sensex भी अगर आज हरे निशान में बंद होगा तो लाइफ टाइम हाई पर ही होगा। Sensex का इंट्राडे लाइफ टाइम हाई एक बार जल्दी से हमारी टीम बताएगी, देख लेते हैं वहां पर क्या सीन है। Intraday life time high Sensex पर ये ये भी देखना होगा।
चलिए ये भी नजर डालते हैं। तब तक आइए बड़ा बता दूं मैं आपको आज बाजार बंद होने के बाद क्या है खास। शाम पांच बजे रक्तदान महादान, अक्सर ये सुनने में आता है और लोगों की जान बचाने के लिए रक्तदान एक बहुत ही बढ़िया जरिया है। और कोरोना काल में भी बड़ी संख्या में लोगों ने ब्लड डोनेशन किया, इससे काफ़ी लोगों की जान बची है। लेकिन अब भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो ब्लड डोनेशन करने से डरते हैं। उनको ऐसा लगता है कि ब्लड देंगे तो हमारे वीकनेस आ जाएगी, हमारे कुछ बीमारियां हो जाएगी, हमारे कुछ बीमारी हो गई तो हम कैसे लड़ेंगे। ये इस तरह के मतलब है ना, मन में बहुत सारी शंकाएं लोगों को, भ्रम है। तो अरे आ, मतलब जानते नहीं, समझते नहीं, इसलिए इस तरह की चीज़ें हैं। तो आज हम वर्ल्ड ब्लड डोनर डे पर हमारे खास मेहमानों के साथ इसी भ्रम को, इसी डर को दूर करने की कोशिश करेंगे और ये भी समझेंगे कि क्या कोरोना संक्रमण से ठीक हुआ आदमी रक्तदान कर सकता है, यदि हाँ तो कितने बाद। अगर किसी को कोरोना हुआ है और वो बाद में रक्तदान करना चाहे तो उसे कितना वक्त लगेगा रक्तदान करने में। एम्स हैदराबाद में कम्युनिटी मेडिसिन के प्रोफेसर डॉक्टर नीरज अग्रवाल साहब हमारे साथ कार्यक्रम में होंगे शामिल। मैक्स हेल्थ केयर में ब्लड ट्रांसफ्यूजन मेडिसिन की एच ओ डी डॉक्टर संगीता पाठक भी होंगे हमारे साथ और डॉक्टर शुभ प्रकाश सान्याल साहब होंगे जो कि फोर्टिस हॉस्पिटल मुलुंड में हेमेटोलॉजी के कंसल्टेंट हैं। ब्लड डोनेशन बिना कंफ्यूजन शाम पाँच बजे की खास पेशकश। आज से हम नई सीरीज की कर रहे हैं शुरुआत, उन कंपनियों के टर्न अराउंड की कहानी जो किसी न किसी कारण की वजह से बर्बाद हो गई थी, लेकिन अब नई उड़ान भरने को तैयार है। तो देखना न भूलिए नई उड़ान, मुश्किलों से उबरने की कहानी, सोमवार से शुक्रवार शाम छह बजे और रात आठ बजे। ये आपके लिए अलग अलग ग्रुप, अलग अलग कंपनियों की ये स्टोरी आपके सामने आएगी। शाम साढ़े छह बजे हमारा मनी गुरु शो, कोरोना काल में इंश्योरेंस कंपनियों के लिए आ, किस तरह की सिचुएशन है, प्रोडक्ट की प्राइसिंग को लेकर जो स्थिति चुनौतीपूर्ण है, साथ ही लाइफ इंश्योरेंस पर कोविड के असर और कोरोना के बाद लाइफ इंश्योरेंस के महत्व जैसे तमाम मुद्दों पर हमने बातचीत की। एल आई सी के चीफ एक्चुरी दिनेश पंत साहब से पूरा इंटरव्यू देखिए शाम छह बजकर छब्बीस मिनट पर आज Zee Business पर। तो ये है आपके लिए पूरा का पूरा एक्शन वाला माहौल आज शाम के लिए भी। आइए फाइनल क्लोजिंग आपके सामने मैं रख दूं। पंद्रह हजार आठ सौ ग्यारह, बारह पॉइंट की तेजी के साथ आज क्लोजिंग होती हुई दिखी है और बावन हजार पाँच सौ इक्यावन ये है आपके लिए आज sensex की भी फाइनल क्लोजिंग। बावन हजार पाँच सौ नब्बे आज का हाई है, इसका मतलब sensex ने लाइफ टाइम हाई नहीं बनाया है, Nifty ने भी लाइफ टाइम हाई इंट्राडे में नहीं बनाया, लेकिन क्लोजिंग बेसिस पर Nifty और sensex दोनों लाइफ टाइम हाई पर बंद हुए हैं। ये आपके लिए एकदम साफ है। तो लाइफ टाइम हाई पर क्लोजिंग मिली है आपको। बैंक Nifty छियानवे अंकों के नुकसान के साथ जरूर बंद हुआ है, लेकिन कोई खास चिंता की बात नहीं। ये है आज का पूरा एक्शन पैक दिन और ऐसा फीलिंग आ रहा है दीप के हफ्ते के पहले दिन इतना एक्शन, ऐसा लग रहा है फ्राइडे वाली फीलिंग आ रही है जैसा पूरे हफ्ते भर से काम करने के बाद अब जाकर मतलब आ, पूरा हफ्ता खत्म हुआ, पहले दिन ऐसा माहौल बनता हुआ दिख रहा है। कुणाल जी सही है ना, ऐसा नहीं लग रहा है जैसे बहुत काम किया हो, इतने सारे स्टॉक ऊपर नीचे, इतना इतना उतार चढ़ाव Nifty का स्टॉक्स का पूरे हफ्ते में नहीं होता जितना एक दिन में हो गया।
अनिल जी देखिए, बिल्कुल थकान हो रही है अनिल जी, और ऐसा महसूस हो रहा है कि आज काम ज़्यादा किया। एक तो बंसल जी नहीं थे अनिल जी, तो मुझे तो आज दुगना काम वैसे भी करना पड़ा। तो अनिल जी बिल्कुल आप सही कह रहे हैं।
ओके, मुझे लगा कि बंसल जी ने तो आपको पचहत्तर परसेंट काम करना पड़ा होगा, मतलब दुगुने से ज़्यादा, क्योंकि आप आमतौर पर मैं मुझे जो हमने जो अंदाज़ा लगाया अब तक का, जैसे आपके हंड्रेड परसेंट में जो आपका आउटपुट आता है पचहत्तर परसेंट कंट्रीब्यूशन आपका, पच्चीस परसेंट बंसल जी का, ये रेशियो ठीक नहीं? क्यों आशीष सर, ऐसे ही है ना रेशियो, पच्चीस परसेंट बंसल जी का कंट्रीब्यूशन और पचहत्तर परसेंट कुणाल जी का?
अनिल जी सुनिए, अनिल जी मेरा मानना यही है।
कुणाल नहीं, कुणाल जी, बंस, अनिल जी, अनिल जी देखिए एक चीज है ना कि आज ये कुणाल जी ये नहीं कह रहे कि बंसल जी की कमी के कारण मैंने दो कॉल्स, बंसल जी की कमी के कारण कुणाल जी के लिए मैंने दो कॉल्स एक्स्ट्रा दिए हैं, वहां पर मेकअप कर रहा था।
जी जी आशीष सर,
अनिल जी मुझे आपसे एक और भी चीज पूछनी थी, ये किरण जी भी लाइन पे हैं, ये किरण जी टू राकेश जी, राकेश जी टू आज सचिन भी, तो ये इनका जो म्यूट है अनिल जी वायरस की तरह कंटेजियस हो रहा है, इसको कुछ करिए। जो म्यूट है पहले मतलब किरण जी होते थे, उसके बाद राकेश जी पे स्प्रेड हुआ, अब राकेश जी से सचिन पे स्प्रेड हुआ, ये म्यूट का क्या कहानी चल रही है अनिल जी?
ये ठीक वैसे ही वुहान से निकला हुआ कोरोना वायरस घूमते घूमते इंडिया में आया। अब देखिए किरण जी का ठीक हो चुका है। किरण जी अब आजकल किरण जी आजकल म्यूट नहीं रहते, किरण जी का म्यूट ठीक हो चुका है। लेकिन किरण जी ने जिन जिन को ट्रांसफर किया है आगे से आगे जो पहुंच रहा है, किरण जी के बाद अब धीरे धीरे सबका ठीक होता जाएगा। बंसल जी भी इसके शिकार हो चुके हैं बीच में एक आध बार, तो अब बाकी बाकी भी अब धीरे धीरे <laughs> मैं उम्मीद करता हूँ कि जी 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 कुणाल जी बताए।
अनिल जी, अनिल जी,
जी
अनिल जी देखिए, मैंने अपने इस सॉफ्टवेयर में देखा अनिल जी, मेरे पास तो म्यूट की बटन ही नहीं है। तो अनिल जी प्लीज जो लोग म्यूट करते हैं उनसे एक बार ये पता करवा दीजिएगा म्यूट होता कैसे अनिल जी।
नहीं नहीं, म्यूट का तो होता है, म्यूट तो मैं भी कई बार करता हूँ कि वो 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 बटन वटन तो वो उसमें कंप्यूटर में है, लैपटॉप में है, लेकिन इस्तेमाल कौन कब कितना करता है वो इंटरेस्टिंग चीज़ है। तो चलिए कोई बात नहीं, बाकी चीज़ों की तरह ये भी ठीक हो जाएगा। ठीक वैसे ही जैसे बाजार ठीक हुआ निचले स्तरों से और बंद हुआ दिन के ऊंचाइयों पर हरे निशान के साथ, तो अंत भला तो सब भला, एवरीथिंग is all right. दिन भर के एक्शन, क्लोजिंग से दिन भर के एक्शन का पता नहीं चलता है, यही बाजार की खूबसूरती है। मुलाकात होगी कल फिर से आप सबसे। आशीष सर, कुणाल जी, वागले साहब, सुमित जी, सचिन जी, किरण जी और जय ठक्कर साहब, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया हमारे लिए वक्त निकालने के लिए और आज क्लोजिंग सेशन में हमारा साथ देने के लिए। मुझे और दीप को दीजिए इजाजत, बने रहिए हमारे साथ Zee Business पर। नमस्कार।